हे बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing really very good. बहुत अच्छे होंगे आप सब और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। I know tenth class से आप सभी प्रमोशन लेके आ गए हैं इलेवेंथ क्लास में और यहाँ पर आपने चूज किया है बायोलॉजी को, जो हमारा साइंस का ही एक पार्ट है। लेकिन जब आपने बायोलॉजी को चूज किया है तो इसके पीछे कोई ना कोई आपका मकसद होगा, ठीक है, कोई ना कोई रीजन होगा कि भाई मैंने बायोलॉजी ली है तो क्यों ली है। क्योंकि जब हम बायोलॉजी चूज करते हैं तो हम मेडिकल लाइन के लिए सोचते हैं कि हमें एमबीबीएस करना है, बीडीएस करना है या बायो का टीचर बनना है। और जब हम मैथ्स लेते हैं तो हम सोचते हैं कि हमें इंजीनियर बनना है। हुँ? तो यहाँ पर जब आपने बायोलॉजी ली है तो आपने क्या सोचा है कि आपको मेडिकल लाइन में जाना है? या फिर आप में से बहुत सारे अभी भी कंफ्यूजन में होंगे कि क्यों लिए, कि बायो को सिर्फ रट के ही पास कर लेना है। लेकिन यहाँ पर आपको बायो को रटना बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर आपको जीव विज्ञान को यानी कि बायोलॉजी को समझना है। जैसे आप फिजिक्स और केमिस्ट्री को, ठीक है, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान को पूरा हंड्रेड परसेंट देंगे, बिल्कुल उसी तरीके से आपको यहाँ पर जीव विज्ञान को भी अपना हंड्रेड परसेंट देना है। रटने की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पर हम समझेंगे। तो मैं हूं विजयता, आपके बायोलॉजी टीचर, और यहाँ पर हम बात करेंगे जीव विज्ञान की यानी कि बायोलॉजी की। तो चलिए अपने इस बायोलॉजी के सफर को हम आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, और बात करते हैं जीव विज्ञान के बारे में। तो यहाँ पर जब आपने जीव विज्ञान लिया है तो चलिए पहले थोड़े से उसके बारे में जान लेते हैं। हुँ? जब हम टेंथ में थे तो वहां पर बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स तीनों एक साइंस के अंदर आते थे। साइंस की एक ही बुक में ये सब होता था। लेकिन अब जब आप इलेवेंथ में हैं तो जैसा कि आप सभी को पता भी चल गया होगा कि बायोलॉजी की बुक अलग है, फिजिक्स की अलग है और केमिस्ट्री की अलग है, ठीक है। तो जब आप टेंथ में थे तो वहां पे कौन-कौन से सब्जेक्ट्स थे आपके पास साइंस में? वहां पर आपने साइंस में क्या पढ़ा था? विज्ञान की किताब थी, ठीक है। इस विज्ञान को तीन भागों में डिवाइड किया था, राइट? तीन भागों में।
तो पहला क्या था हमारा? पहला आता है हमारा भौतिक विज्ञान, ठीक है, भौतिक विज्ञान। ओके, दूसरा कौन सा है? रसायन विज्ञान, करेक्ट। तीसरा कौन सा था हमारे पास? जीव विज्ञान, ठीक है। तो ये विज्ञान के तीन पार्ट्स हैं। इन तीनों को हम टेंथ क्लास में साइंस की बुक में एक साथ पढ़ते थे, है ना। लेकिन इलेवेंथ क्लास में ये सब क्या है? अलग-अलग हैं, इन सब की अलग-अलग बुक्स हैं। और यहाँ पर हम किसके बारे में बात करेंगे? हम बात करेंगे जीव विज्ञा-, विज्ञान के बारे में, यानी कि बायोलॉजी के बारे में, ठीक है। ओके, तो ये जो जीव विज्ञान है ये एक्चुअली में होता क्या है? जीव का मतलब क्या हुआ? जीव का मतलब हुआ सजीव, ठीक है, सजीव यानी कि कोई भी चीज जो जिंदा है, क्या हुई वो? सजीव कहलाएगी, ठीक है। तो इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, इसकी परिभाषा क्या हो सकती है? तो जीव विज्ञान को हम कह सकते हैं कि ये विज्ञान की, विज्ञान की वो शाखा है, वो शाखा है जहां पर हम, इस शाखा में हम क्या करते हैं? सजीवों के बारे में पढ़ते हैं। हम्म, सजीवों के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो जीव विज्ञान क्या है? विज्ञान की वो शाखा है जहां पर हम सजीवों का अध्ययन करते हैं, करेक्ट, जहां पर हम सजीवों का अध्ययन करते हैं। अब ये जो सजीव हैं इनमें कौन-कौन आ सकते हैं? ये जो सजीव हैं इनमें पेड़ पौधे आ सकते हैं, पेड़ पौधे, ठीक है, जंतु आ सकते हैं, मनुष्य, ठीक है, ये सभी किसमें आते हैं? सजीवों में आते हैं ये, ठीक है, ये सभी सजीवों में आते हैं। तो जीव विज्ञान विज्ञान की वो शाखा है जहां पर हम सजीवों का अध्ययन करते हैं। करेक्ट, बिल्कुल यहां तक बिल्कुल समझ में आया आपको? चलिए अब इसको आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, अब जब हम सजीवों की बात कर रहे हैं, सजीव यानी कि जीव, जो जीव सजीव है, तो जो सजीव है इनके कोई ना कोई गुण तो होते होंगे, है ना? इनका कोई ना कोई गुण तो होता होगा जो इन्हें निर्जीवों से अलग करता है, है ना? तो चलिए इसी को हम आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं दोबारा से जीव विज्ञान के बारे में कि ये जो जीव विज्ञान जो हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं वो यहाँ पर फिर से दो भागों में विभाजित हो जाएगा। यहाँ इलेवेंथ क्लास में ये जो जीव विज्ञान है इसको हम दो भागों में विभाजित कर देंगे। कौन से दो भाग हैं? पहला हो गया आपका जंतु विज्ञान, ठीक है, पहला क्या है? जंतु विज्ञान, और दूसरा वनस्पति विज्ञान। ठीक है, यहां पर इलेवेंथ क्लास में आपको जीव विज्ञान में ये दोनों चीजें पढ़नी है। ठीक है, ये दोनों ही चीजें जीव विज्ञान के अंदर आती हैं, इनसे अलग नहीं है। ठीक है, अब ये जो जंतु विज्ञान है, ये जो जंतु विज्ञान है इसको हम क्या बोलते हैं? देखो ये अपने नाम से ही आपको बता रहा है कि मैं कौन सा विज्ञान हूं। ये बता रहा है कि मैं एनिमल्स के बारे में बताता हूं, मैं एनिमल साइंस हूं। ठीक है, यानी कि ज़ूलॉजी। ठीक है, मैं ज़ूलॉजी हूं। भाई जू का मतलब क्या है? जू का मतलब है जानवर। आप सभी जू जाते हो ना, क्यों जाते हो जू? क्योंकि वहां जानवर होते हैं तरह तरह के। ठीक है, तो जू का मतलब हो गया जंतु और लॉजी का मतलब हो गया अध्ययन। ठीक है, जू का मतलब हुआ जंतु और लॉजी का मतलब अध्ययन, यानी कि जानवरों के बारे में, जंतुओं के बारे में अध्ययन। जूलॉजी में हम सिर्फ जानवरों के बारे में ही पढ़ते हैं। करेक्ट? ठीक है, अब वनस्पति विज्ञान को क्या कहते हैं? बॉटनी। ठीक है, इसे क्या बोलेंगे हम? बोटनी बोलेंगे। बोटानिकल गार्डन के बारे में सुना है आपने? वहां क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ पेड़ पौधे होते हैं, है ना? तो बस ये वही है। ठीक है, यहाँ बॉटनी में हम वनस्पति के बारे में पढ़ते हैं, पेड़ पौधों के बारे में पढ़ते हैं। करेक्ट? बिल्कुल ओके। यहाँ तक आप सभी को मेरे ख्याल से समझ में आया होगा कि बेसिकली हम यहाँ जीव विज्ञान में इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्या पढ़ते हैं।
हम यही दो चीजें पढ़ते हैं, ठीक है, ओके। चलिए, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो जीव विज्ञान शब्द है, ये जो आप पढ़ रहे हो, ये आया कहां से, किसने दिया, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जीव विज्ञान के जनक कौन है? जल्दी से कमेंट में बताइए अगर आपको मालूम है कि जीव विज्ञान के कम, जीव विज्ञान के जनक कौन है, यानी फादर ऑफ बायोलॉजी। तो जिनको नहीं पता है तो चलिए उनको मैं मिलवाती हूं इनसे। कौन है ये? जिनको पता है उन्होंने कमेंट कर दिया होगा अब तक, और जिनको नहीं पता है तो मैं उनको बता दूं कि ये कोई और नहीं, ये है हमारे जीव विज्ञान के हीरो, जिनको हम क्या नाम देते हैं, जिनको हम किस नाम से जानते हैं? अरस्तु। ये है मिस्टर अरस्तु, इन्होंने ही जीव विज्ञान दिया था। हम्म, और इनको हम एरिस्टोटल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। एरिस्टोटल, इंग्लिश की बुक देखेंगे तो आपको एरिस्टोटल दिखाई देगा और हिंदी की बुक में ये अरस्तु के नाम से है, ठीक है। तो हमारे जीव विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु हैं। समझ में आया? ओके, चलो ठीक है। अगर मैं आपसे पूछती हूँ कि आपको ठीक है जीव विज्ञान के जनक मालूम है, लेकिन हमारे जो जंतु विज्ञान है इसके जनक कौन है, बताइए। हमारे जंतु विज्ञान के जनक कौन है? तो यहां पर आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहां पर जो जंतु विज्ञान के जनक हैं वो कोई और नहीं बल्कि हमारे अरस्तु ही हैं। इन्होंने ही क्रेडिट लिया है किसका? भाई जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक होने का क्रेडिट ले गए अरस्तु, ठीक है। तो कौन है? अरस्तु। ओके, हमारे मिस्टर हीरो, करेक्ट, ठीक है। अभी आपको जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जो जनक हैं, जो फादर हैं, उनका पता चल गया, लेकिन भाई बॉटनी अभी वेट कर रहा है, उसके जनक कौन है बताइए? बॉटनी के जनक कौन है? जिनको मालूम है वो फटाफट कमेंट में बताएंगे, और जिनको नहीं मालूम है तो चलिए उनको मैं बता देती हूँ कि इनके जनक हैं मिस्टर ठीक है, मिस्टर थियोफ्रेस्टस ये है हमारे बॉटनी के जनक, फादर ऑफ बॉटनी। ठीक है, क्योंकि इन्होंने बोला भाई कि कम से कम एक क्रेडिट मुझे भी दे दो, इनको भी तो क्रेडिट चाहिए था। तो इन्होंने कहा कि ठीक है अरस्तु जी, आपने दो दो कर दिए हैं, आपको दो दो के जो है जनक होने का क्रेडिट मिल चुका है, तो चलिए इसका क्रेडिट मैं ले लेता हूँ। ओके, अभी यहाँ तक किसी को कोई परेशानी नहीं ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे यहाँ पर आप सभी को समझ में आया होगा कि जीव विज्ञान दो भागों से मिलकर बना है, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। ठीक है, और दोनों जो हमारे हीरो थे उनके बारे में भी आपको पता है कि वो दोनों किसके जनक हैं। ठीक है, चलिए अब हम अपने मेन मुद्दे पे आते हैं कि जब आपने जीव विज्ञान को चुन ही लिया है तो क्यों ना चलिए हम बात करते हैं अपने पहले चैप्टर की। कौन सा है हमारा पहला चैप्टर? जी हाँ, वो कोई और नहीं, वो है जीव जगत। ठीक है, जीव जगत। अब इस जीव जगत को इंग्लिश के चैप्टर्स में हम किस नाम से जानते हैं? The living world, correct, the living world. ठीक है, अब जीव का मतलब क्या हुआ? मैंने अभी बताया था आपको, सजीव, जो चीजें जिंदा होती हैं उन्हें हम जीव बोलते हैं। जगत मतलब किंगडम, वर्ल्ड। ठीक है, यानी कि इस जगत में जितने भी जीव हैं हम यहाँ पर उनके बारे में जानेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं और कुछ मुख्य बिंदुओं को देखते हैं कि इस चैप्टर में एक्चुअली में हम क्या कवर करेंगे, क्या पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपने पहले मुख्य बिंदु की, और कौन सा है वो? जीव जगत में विविधता। तो विविधता का मतलब क्या होता है बताइए? विविधता का मतलब क्या हुआ? भिन्नता, डाइवर्सिटी। ठीक है, डाइवर्सिटी, कि इस जीव जगत में कितनी भिन्नता है। एक पेड़ दूसरे पेड़ से, एक पशु दूसरे पशु से, एक मनुष्य दूसरे मनुष्य से किस प्रकार अलग है, किस प्रकार भिन्न है। ठीक है, तो वो ये है।
इसके बाद हम बात करेंगे वर्ग की संवर्ग के बारे में, ठीक है, जहां पे मतलब हम टेक्सोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए ठीक है, अपने इस चैप्टर को हम आगे बढ़ाते हैं। लेकिन अगर मैं यहीं से शुरुआत कर दूंगी कि चलो बच्चों आओ हम पढ़ते हैं जीव जगत में विविधता, यानी कि diversity in living, in living क्या था चैप्टर का नाम? लिविंग वर्ल्ड, ठीक है। तो जीव जगत में विविधता के बारे में चलो पढ़ते हैं। तो क्या आपको समझ में आएगा एकदम कि अरे मैम ने तो डायरेक्ट ये टॉपिक स्टार्ट कर दिया है, समझ में ही नहीं आ रहा है कि एक्चुअली में जीव क्या है और जीव जगत क्या है, विविधता क्या है। तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, यहाँ पर इसको हम आसान तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। और इसको हम समझना कहाँ से शुरू करेंगे कि एक्चुअली में जीव क्या है। सबसे पहले हम जीव की बात करेंगे, ठीक है, कि जीव क्या है। तो जो जीव होता है, ये जो जीव है, इसको अगर हम जीव बोल रहे हैं तो इसमें कोई गुण होगा, कैरेक्टर होगा, है ना, कोई तो गुण होगा जो इसको निर्जीवों से अलग बना रहा है, तभी तो ये सजीव है, है ना। ये इसका गुण है कि इसे निर्जीवों से ये अलग कर रहा है। अगर वो गुण नहीं होगा इसका मतलब वो भी निर्जीव है, राइट, ऐसा ही है। और आप सब बचपन से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं कि भाई एक सजीव और एक निर्जीव में क्या अंतर है। मालूम है आपको क्या अंतर है? मालूम है तो एक एक बताइए सब लोग, चलिए एक एक अपने तरफ से लिखिए कि एक सजीव और एक निर्जीव में क्या अंतर होता है, फटाफट लिख के बताइए। और जिनको अभी भी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है उनको मैं यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ। हम्म, ठीक है। तो ये जो जीव है इसमें कुछ गुण होते हैं, कुछ कैरेक्टर होते हैं जो एक निर्जीव से इन्हें अलग करते हैं, ठीक है। और इसीलिए ये क्या कहलाते हैं? इसीलिए ये सजीव कहलाते हैं, ठीक है। तो अब ये जो सजीव है, ठीक है, तो इनमें जो ये गुण है इसमें क्या होता है? कुछ लक्षण होते हैं। हम्म, इसमें क्या है? कुछ लक्षण है, ठीक है, और कुछ विशिष्ट लक्षण है, कुछ विशिष्ट लक्षण है, ठीक है। अब ये जो लक्षण है, ठीक है, ये जो लक्षण है ये सजीवों में मिलते हैं। किसमें मिल रहे हैं? सजीवों में।
ठीक है, किसमें मिल रहे हैं? सजीवों में। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये जो लक्षण है ये सजीवों के साथ साथ निर्जीवों में भी मिल जाए आपको, इनके साथ साथ निर्जीवों में भी मिल जाए, हो सकता है, ठीक है। और इसके साथ साथ हो सकता है कि ये सारे जो लक्षण हैं ये सजीवों में उपलब्ध ही ना हो, उनमें भी नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो लक्षण है, ठीक है, ये सजीवों में तो मिलेंगे ही मिलेंगे आपको, साथ में एक परसेंट हो सकता है कि निर्जीवों में भी मिल जाए, और एक परसेंट ये भी हो सकता है कि ये सजीवों में भी ना हो, ठीक। तो ये तो होंगे लक्षण। अब अगर हम विशिष्ट लक्षणों की बात करते हैं तो ये जो विशिष्ट लक्षण है ये सिर्फ और सिर्फ सिर्फ किसमें मिलेंगे? सजीवों में, ठीक है, सजीवों में मिलेंगे। और उन और उनको हम क्या बोलेंगे? विशिष्ट लक्षण बोलेंगे, ठीक है। उनको हम सजीव बोलेंगे, जिनमें ये सारे विशिष्ट लक्षण जो है मिलेंगे, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कुछ लक्षण और विशिष्ट लक्षणों की, हम्म, जिनमें हम ये पता लगाएंगे, जहां पर हम लिस्ट बनाते हैं कि कौन से लक्षण विशिष्ट हैं और कौन से सिर्फ लक्षण हैं, हम्म, जो एक दूसरे को अलग कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए सबसे पहले सबसे पहले चलिए हम क्या लेते हैं, नंबर वन पे हम बात करते हैं वृद्धि, ठीक है। नंबर वन पे कौन है? वृद्धि। नंबर टू पे क्या है? जनन, ठीक है। नंबर थ्री पे क्या आएगा? नंबर थ्री पे उपचय या उपचय क्रियाएं, उपचय। नंबर चार पे क्या है फिर? संवेदनशीलता एवं अनुकूलता, हम्म, संवेदनशीलता एवं अनुकूलता, ठीक है। इसके बाद क्या आएगा? जीवन चक्र, जीवन चक्र। फिर हम बात करेंगे कोशिका के बारे में, आप चाहें तो इन सबको लिख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, फिर हम कोशिका की बात करेंगे, उसके बाद हम किसकी बात करेंगे? श्वसन, ठीक है। श्वसन के बाद हम किसकी बात करेंगे? पोषण के बारे में बात करेंगे हम, ठीक है। पोषण के बाद हम किसकी बात करेंगे? गति, और आखिर में उत्सर्जन, ठीक है। तो ये एक लिस्ट है जहां से हम चूज करेंगे कि कौन से लक्षण हैं और कौन से विशिष्ट लक्षण हैं। जहां पर हम कह सकते हैं कि हाँ ठीक है, ये जो लक्षण है ये एक सजीव और निर्जीव दोनों में है, और ये वो विशिष्ट लक्षण है जो सिर्फ और सिर्फ सजीव में पाए जाते हैं, ठीक है। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं? और डाउट है तो क्या करिए? Doubtnut करिए, ठीक है। चलिए अब हम एक एक करके देखते हैं कि हमारे लिस्ट में कौन अंदर आता है और किसको हम बाहर करते हैं, आउट करते हैं, ठीक है। तो अपने लिस्ट की शुरुआत सबसे पहले हम किससे करेंगे? अरे क्वेश्चन मार्क भी आ गया, अच्छा है ना, ठीक है। ये वोडाफोन में आता था, याद है आपको? पर यहाँ पे हमको वोडाफोन नहीं पढ़ना है, यहाँ पे हमको क्या पढ़ना है? जीव विज्ञान, ठीक है। ओके चलो, तो यहाँ पे सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं वृद्धि की, ठीक है। ठीक है, तो वृद्धि को हम क्या कहते हैं? ग्रोथ, ठीक है। वृद्धि को क्या कहते हैं हम? ग्रोथ कहते हैं। अब ये जो वृद्धि है, जब किसी जीव में, किसी सजीव में वृद्धि होती है तो क्या होता है? हम वहां पर नोटिस करते हैं कि इसकी लंबाई बढ़ रही है, है ना, लंबाई बढ़ रही है, ठीक, और वजन बढ़ रहा है, ठीक है, और ऊंचाई, चौड़ाई, ठीक है, एक्सेट्रा। तो ये वो कुछ चीजें हैं जो हम नोटिस करते हैं कि हाँ अगर ऐसा है तो इसमें वृद्धि हो रही है, ठीक है, इसमें ग्रोथ हो रही है। अगर कोई छोटा बच्चा है वो थोड़ी हाइट लेता है तो हम क्या कहते हैं, हाँ इसमें ग्रोथ हो रही है, है ना, कि हाँ इसकी ग्रोथ ठीक है, इस बच्चे की हाइट अच्छे से बढ़ रही है। वहीं अगर एक पेड़ लगाते हैं हम, हम्म, उस पेड़ में अगर पानी आप अच्छे से देंगे, अच्छे से नरिशमेंट देंगे तो क्या होगा, वो भी वृद्धि करेगा। तो जो पेड़ होता है उसको हम देख सकते हैं आसानी से कि उसमें जब ग्रोथ होती है तो हम नोटिस करते हैं। एक मटर का जो दाना होता है उसमें आप कितनी जल्दी देखते हैं कि उसमें वृद्धि हो रही है, है ना, कितनी जल्दी उस मटर के दाने में से पेड़ बाहर निकल आता है, है ना, तो आपको वृद्धि दिखाई देती है। एक छोटा सा जो बच्चा होता है वो जल्दी जल्दी बड़ा होने लगता है, वहां पे आपको पता चलता है ना कि हाँ इसकी हाइट बढ़ रही है अब, है ना। क्या है ये सब? ये सब वृद्धि है, ग्रोथ है, ठीक है, ओके, ठीक है। तो ये जहां पर हम क्या नोटिस करते हैं, लंबाई, वजन, ठीक है, और संख्या में भी, ठीक है, किसकी, कोशिकाओं की संख्या में भी जब वृद्धि होती है तो हम कहते हैं कि हाँ ठीक है, यहाँ पर ग्रोथ हो रही है, ठीक है, ओके। तो इसका एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं, हम इंसान, पेड़ पौधे, है ना, पेड़ पौधे, ठीक है, मनुष्य, ठीक है, ओके। लेकिन क्या आपको पता है कि सजीवों के साथ साथ कुछ निर्जीव भी हैं जो वृद्धि करते हैं? अब आप सोच रहे होंगे कि मैडम ये तो विशिष्ट लक्षण है भाई, लक्षण थोड़ी है, है ना। लेकिन मैं कहूंगी कि नहीं भाई, कुछ निर्जीव भी हैं जो वृद्धि करते हैं, तो मैं इसको विशिष्ट लक्षण नहीं मानती, मैं कहूंगी ये सिर्फ लक्षण है। क्योंकि अगर हम एक निर्जीव की बात करते हैं, ठीक है, मैं एक निर्जीव की बात करती हूं, जैसे कि रेत का टीला, ठीक है, रेत का टीला। अगर मैं रेत का जो टीला है उसका एक एग्जाम्पल लेती हूँ, उदाहरण लेती हूँ, तो क्या होता है कि भाई ये जो रेत का टीला पहले ऐसे था, हम्म, जब हवा की वजह से इसके ऊपर यहाँ से हवा चल रही है, ठीक है, यहाँ से क्या चल रही है, हवा चल रही है। अब इस हवा के साथ साथ ये जो रेत का टीला है, रेत के कण जा रहे हैं इस तरीके से, ये भी इसी डायरेक्शन में जा रहे हैं जिस डायरेक्शन में हवा है। ये कण क्या करेंगे, इसके ऊपर जाके ऐसे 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 ऐसे, ऐसे करके खूब सारे इकट्ठे हो जाते हैं। एकदम नहीं होते, टाइम के साथ साथ होते हैं, ठीक है, धीरे धीरे करके होते हैं। और हवा खूब तेज होती है तो ये बहुत जल्दी भी हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, जहां पर इसकी हाइट सिर्फ इतनी थी, ठीक है, और इतनी इसकी चौड़ाई थी, वहीं जब ये जो कण थे रेत के वो यहाँ आके इकट्ठे हो गए हैं, तो क्या हुआ, इसकी हाइट कितनी हो गई, इतनी हो गई, और चौड़ाई यहाँ से लेकर यहां तक हो गई है ना। तो क्या कह रहे हैं हम कि भाई वृद्धि हो रही है, ग्रोथ हुई है इसकी। अभी समझ में आया कि मैंने इसको विशिष्ट लक्षण क्यों नहीं कहा, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा स्पेसिफिक नहीं था कि एक सजीव और निर्जीव में ये अंतर कर रहा था, ये लक्षण दोनों में हो रहे थे, ठीक है, दोनों में ही वृद्धि हो रही थी, ठीक है। लक्षण है लेकिन विशिष्ट नहीं है। अभी समझ में आया? ओके, चलो एग्जाम्पल लेते हैं। ये देखिए, ये कौन है? हम मनुष्य हैं ये, है ना, ठीक है। यहां पर आप देखो कि इनमें ग्रोथ कैसे हो रही है। ग्रोथ क्या है? जब हम पैदा होते हैं, ठीक है, यहां पर देखिए पैदा हुआ बच्चा ये चलना सीख रहा है, है ना। तो सोचिए कि जो बच्चा पैदा होके सिर्फ गोदी में रहता है वो चलना सीख रहा है, उसमें वजन बढ़ रहा है, उसकी हाइट बढ़ रही है। अगर बच्चा पतला था तो अब थोड़ा सा वजन ले रहा है, मोटा हो गया है, चौड़ाई बदल रही है उसकी। ये क्या हुई? ग्रोथ हुई। फिर ये चलने वाला बच्चा भाई खड़ा हो गया, है ना। अब ये जो है ना नर्सरी में जाता है, ठीक है, ठीक है। कुछ टाइम बाद ये बच्चा ट्वेल्थ में आ गया है भाई, अब ये ट्वेल्थ में आ गया है। कितनी इसने ग्रोथ कर ली है ना, और कितनी जल्दी। आप सभी को तो ट्वेल्थ में पहुंचने में भी एक साल लगेगा, ठीक है। इसके बाद जी ये कॉलेज में पहुंच गया है, बहुत जल्दी पहुंच गया है। यहाँ पर इसकी जॉब लग गई है, ठीक है। अब ये जॉब वाला बंदा हो गया है। यहाँ पर इसने रिटायरमेंट ले लिया है, इसने जॉब छोड़ दी है, ठीक। अब ये घर में बैठ के आराम करता है क्योंकि ये बुजुर्ग हो गया है, वृद्ध हो गया है, वृद्ध अपने वृद्ध मतलब जो एक उम्र होती है, ठीक है, उसमें आ चुका है अब ये, ठीक है। तो यहाँ पर इसने क्या करा है, ये ये पूरा इसका क्या है, वृद्धि करी है इसने, है ना, ठीक है। एक और एग्जाम्पल से समझाती हूँ। कितने खूबसूरत है ना देखो ये पेड़। हम्म, अब देखो एक छोटा सा बीज था जी, ये जो है मिट्टी में दब गया, ठीक है, या चलो मैंने यहाँ पर ये उगा दिया। कुछ टाइम बाद आप देखोगे कि इसमें कितना बदलाव है, है ना बदलाव। जहां ये छोटा था अब इसकी हाइट देखो इतनी हो गई है, इतने का डिफरेंस आ गया है ना, है ना। फिर यहाँ पे इस तरीके से देखो इसमें लीव्स निकल आई हैं, यहाँ पे डिफरेंस आया है। और देखिए यहाँ पर अब ये और बड़ा हो गया है, और आखिर में देखेंगे तो इसका जो ये वाला पार्ट था बीज वाला वो गायब हो गया है और सब लीव्स है अब, है ना, सारी पत्तियां हैं। तो ये क्या है, इसकी ग्रोथ है, इसने वृद्धि करी है। हम्म, ये दोनों कौन है? ये दोनों है हमारे सजीव, ठीक है, ये दोनों क्या है हमारे सजीव। लेकिन मैंने आपको निर्जीव का भी एग्जाम्पल दिया था। आइए ये देखिए, ये निर्जीव है, ये क्या है, ये निर्जीव है, है ना, ये निर्जीव है। लेकिन जब रेत के कण यहाँ पे देखो आगे इकट्ठे हो जाते हैं तो ये ग्रोथ ले लेता है, है ना, इस तरीके से देखो ये ग्रोथ ली है इसने, ठीक है। तो ये सारे क्या है, ये लक्षण है। विशिष्ट लक्षण की लिस्ट से भाई मैं वृद्धि को आउट कर रही हूँ। ओके, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम जनन की। तो जनन को क्या कहते हैं हम? रिप्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है, रिप्रोडक्शन, करेक्ट, बिल्कुल। ओके, अब जनन होता क्या है एक्चुअली में, आप बहुत पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं जनन के बारे में, एक बार यहाँ पे भी पढ़ लेते हैं, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है ना, पढ़ना ही पड़ेगा। चलिए ठीक है, तो जनन क्या होता है? जहां पर दो जनक मिलके अपने जैसे ही संतान को उत्पन्न करते हैं, हम्म ठीक है, दो जनक मिलकर अपने जैसे ही संतान को उत्पन्न करते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? जनन बोलते हैं। अब ये जो जनन होता है ये दो प्रकार का होता है, ठीक है, कौन कौन से हैं? एक हो गया अलैंगिक जनन, ठीक है, और दूसरा कौन सा हो गया? लैंगिक जनन। ये हमारे दो प्रकार हो गए, ठीक है, अलैंगिक और लैंगिक। ओके, ये दोनों जो है जनन के प्रकार हैं। अब ये जो अलैंगिक जनन होता है, हम्म, इसको हम क्या बोलते हैं? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, करेक्ट। और ये जो लैंगिक जनन है इसको क्या बोलेंगे हम? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, करेक्ट, बिल्कुल। इसको एसेक्सुअल और उसको सेक्सुअल, ठीक है। अब जो अलैंगिक जनन होता है इसमें क्या होता है, जल्दी से कमेंट में बताइए, अलैंगिक जनन में क्या होता है? और जिनको अभी भी थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला सा याद है कि हाँ ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, तो उनको मैं बता देती हूँ कि यहाँ पर सिर्फ एक ही जनक काफी होता है अपने जैसी संतान को, अपने जैसी संतति को उत्पन्न करने के लिए। ओके, अब बोलोगे यस मैडम हमको याद आ गया, यही होता था बिल्कुल। तो बेटा यही होता है, यहाँ पर सिर्फ एक ही पेरेंट काफी है, उसको दूसरे की जरूरत ही नहीं है, वो अपने आप ही जो है अपने जैसी संतान पैदा कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक जनक काफी है। जनक क्या बोलते हैं हम, ये भी बता देती हूँ। जनक होता है पेरेंट। ठीक है, जनक क्या हुआ, पेरेंट हुआ। तो अलैंगिक जनन में क्या है, एक जनन काफी है अपने जैसी संतति को पैदा करने के लिए। संतति भी आप लिख लीजिए क्या होता है, ऑफ स्प्रिंग्स होता है, ठीक है, बच्चे, ठीक है, संतान, ये सब इसी का मतलब है। करेक्ट, बिल्कुल। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब ठीक है, अब बात करते हैं लैंगिक जनन की। तो लैंगिक जनन क्या होता है, जहां पर हमको जरूरत होती है दो जनकों की। ठीक है, यहाँ पर दो जनकों की जरूरत होती है। करेक्ट, कौन कौन से होते हैं भाई, एक हो गया नर, ठीक है, और एक हो गई मादा। करेक्ट, यही होता है बिल्कुल। अब नर से क्या मिलता है बच्चा लोग हमको, नर से हमको नर युग्मक मिल गए, है ना, और मादा से मादा युग्मक। ठीक है, ऐसा ही होता है, नर से नर युग्मक और मादा से मादा युग्मक। ठीक, अब जब इन दोनों का संलयन होता है, संलयन को हम क्या बोलते हैं, फ्यूजन। ठीक है, ठीक है, जब इन दोनों का संलयन होता है तो क्या मिलता है हमको, संतति मिलती है। संतति का मतलब मैंने क्या बताया था, ऑफ स्प्रिंग्स। ठीक है, हमको यहाँ पर संतति मिल गई नर और मादा से। ठीक, ओके। तो बच्चा लोग अलैंगिक और लैंगिक का जो अंतर है वो आप समझ गए होंगे। ठीक है, कि यहाँ पर एक ही जनक काफी है और यहाँ पे दो जनकों की जरूरत होती है। हम्म, अब जो ये यहाँ पर अलैंगिक जनन है, यहाँ पर इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हो आप, अमीबा, है ना। मतलब जो एक कोशिकीय, जो एक कोशिकीय होते हैं उनमें अलैंगिक जनन होता है, और जो बहुकोशिकीय होते हैं मतलब मल्टी सेलुलर होते हैं ऑर्गेनिजम्स, उनमें लैंगिक जनन होता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर सबको? ओके। लेकिन एक सवाल है, मैं आपसे पूछती हूँ कि आप मुझे बताइए कि ये लक्षण है या विशिष्ट लक्षण है। जल्दी से कमेंट में बताइए, ये लक्षण है या विशिष्ट लक्षण है।
मेरा ओपिनियन ये है कि मैं कहती हूं ये सिर्फ लक्षण है, ठीक है, ये सिर्फ लक्षण है और इसको मैं अपने लिस्ट से आउट कर रही हूं। मैं इसको भी अपनी लिस्ट में लेके नहीं आऊंगी, इसको मैंने आउट कर दिया। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ लक्षण है, और वो इसलिए क्योंकि ये जो जनन है ये सभी सजीवों में नहीं होता है, निर्जीवों में तो नहीं होता है, बिल्कुल सही, नहीं होता निर्जीवों में, लेकिन कुछ ऐसे सजीव होते हैं जिनमें ये नहीं होता है। बताइए कौन से? अगर आपको थोड़ा भी आइडिया है तो कमेंट में जरूर बताना। हम्म, और जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं हूं ना, वैसे उनके लिए भी हूं जिनको मालूम है, ठीक है। चलो इसका एग्जाम्पल देखें। ओके, अगर हम बात मधुमक्खियों के छत्ते की करते हैं, ठीक है, मधुमक्खी मधुमक्खी, ठीक है, ये जो मधुमक्खी है इसमें क्या होता है? मधुमक्खी को हम क्या बोलते हैं? हनी बी, ठीक है, हनी बी। अब ये जो हनी बी होती है, मधुमक्खी होती है, इसमें क्या होते हैं? तीन ग्रुप होते हैं। कौन कौन से तीन ग्रुप होते हैं? तो जी इनमें एक तो रानी मक्खी होती है, रानी मधुमक्खी, ठीक है, नर होते हैं और श्रमिक होते हैं, है ना, तीन ही तो होते हैं। रानी मक्खी संख्या में सिर्फ एक होती है। हम्म, नर जो होते हैं संख्या में थोड़े से ज्यादा होते हैं गिनती के मतलब। जो श्रमिक होते हैं ये हजारों में होते हैं, ठीक है, जो श्रमिक हुए ये हजारों में होते हैं। तो यहां पर जो रानी मक्खी है और ये जो नर है ये क्या करते हैं? ये संलयन करते हैं, जिससे जो इनकी स्पीशीज है, इनकी प्रजाति है, वो आगे बढ़ती है। लेकिन ये जो श्रमिक है इनका क्या रोल है? क्या ये भी जनन करते हैं? जी नहीं, ये जनन नहीं करते हैं। ये सिर्फ जो इनसे बच्चे पैदा होते हैं उनका ख्याल रखते हैं, केयर टेकर होते हैं, ये शहद बनाने का काम करते हैं, ठीक है, ये जनन नहीं करते हैं। लेकिन ये क्या है? सजीव है, है ना। तो ये थ्योरी गलत हो गई यहाँ पर कि सारे जो सजीव होते हैं वो जनन करते हैं। अब क्या बोलोगे आप? मैडम सही बोल रही थी कि इसको लिस्ट से आउट करना पड़ेगा, है ना। हम्म, चलो एक और एग्जाम्पल देती हूँ। हम्म, ठीक है, कुछ ऐसे मनुष्य होते हैं, मादा भी हो सकती है, नर भी हो सकते हैं, जो बांधे होते हैं, ठीक है, बांझ होते हैं, वो भी जनन नहीं कर पाते हैं। तो है तो वो भी मनुष्य है ना, सजीव है ना, पर जनन नहीं कर पा रहे हैं। तो सजीव होने के बाद भी उनमें ये लक्षण नहीं है। तो ये भी एक रीजन है कि भाई इसको अपनी लिस्ट से हमें बाहर करना पड़ेगा। हम्म, अभी सबको क्लियर है? अभी सब क्या बोलेंगे कि ये विशिष्ट लक्षण नहीं है, ये सिर्फ एक लक्षण है। ठीक है, चलो एग्जाम्पल से समझते हैं। ये देखिए, ये मनुष्य है, ठीक है, मतलब यहाँ पर कौन है? एक नर है, एक मादा है। नर से हमें युग्मक मिला, मादा से मिला, ठीक है, संलयन हुआ, क्या मिला हमको? संतति मिल गई भाई। ठीक है, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं ना? Very good. चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अरे वाह, कितना खूबसूरत है, देखिए, है ना? कौन है ये? मालूम है आपको? बिल्कुल मालूम होगा, बहुत टाइम से पढ़ते हुए आ रहे हो आप सभी। तो ये है मिस्टर अमीबा, ठीक है। तो जो अमीबा होते हैं ये क्या होते हैं? ये एक कोशिकीय होते हैं, ठीक है। और हम मनुष्य क्या हैं? हम बहुकोशिकीय हैं, है ना। ये एक कोशिकीय मतलब सोचिए कि हम में तो अनगिनत कोशिकाएं मौजूद हैं जिन्हें हम गिन भी नहीं सकते। इनमें सिर्फ एक कोशिका होती है। सोचिए, सिर्फ एक कोशिका, हम्म, सिर्फ एक कोशिका ये जो हुई, और ये ही इनका शरीर है। कितना अमेजिंग है ना, है ना। और सोचिए कि ये बिना किसी हेल्प के अपने जैसी संतान पैदा कर देते हैं, है ना। देखिए यहाँ क्या हो रहा है कि भाई इस अमीबा का पूरा शरीर जो है वो एक सेल है, और हमारे शरीर में तो एक सेल पता भी नहीं चलती है कि कहाँ गई। तो यहाँ पर क्या हो रहा है देखो, इसका जो न्यूक्लियस है यहाँ पे स्ट्रेस हो रहा है, खिंच रहा है, ठीक है, बॉडी खिंच रही है यहाँ पे, ठीक। यहाँ पे क्या हुआ देखो, अलग अलग हो गए बिल्कुल, और उसके कुछ टाइम बाद ये दो में डिवाइड हो गए, भाई ये दोनों उसकी संतति हैं, उसके बच्चे हैं, ठीक है, ओके। अब जो एक और एग्जाम्पल है जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि मनुष्य के अलावा कुछ ऐसे पशु भी होते हैं जो जनन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ये, ये क्या है? ये एक मादा घोड़ा है, ठीक है, फीमेल हॉर्स है। और ये क्या है? एक मेल डंकी, ठीक है, नर गधा। अब जब इन दोनों का फ्यूजन होगा, इन दोनों का संलयन होगा, तो क्या मिलेगा हमें? म्यूल। हमको मिला म्यूल, यानी कि खच्चर, ठीक है। खच्चर किस काम में आते हैं पता है ना आप सबको? सामान ढोने के काम में आते हैं। तो ये वो म्यूल है जो जनन नहीं करता है, ठीक है। अब आपके पास तीन एग्जाम्पल्स हो चुके हैं, एक तो मधुमक्खी का हुआ, खच्चर का हुआ और बांधे नर और मादा, करेक्ट। तो अब हम जनन को भी अपनी लिस्ट से आउट करते हैं, भाई तुम भी हमारी लिस्ट में नहीं हो। चलो अब अपनी लिस्ट को हम आगे बढ़ाते हैं और उपापचय की बात करते हैं। उपापचय क्या होता है? मेटाबॉलिज्म, ठीक है। अब ये जो मेटाबॉलिज्म है ये क्या है? ये शरीर में होने वाली, ये क्या है? शरीर में होने वाली सारी की सारी, सारी की सारी रासायनिक, रासायनिक क्रियाएं, ठीक है, सारी की सारी रासायनिक क्रियाएं हैं, ठीक है, उपापचय। और ये जो उपापचय है ये सिर्फ सजीवों में होती है, ठीक है, ये सिर्फ सजीवों में होती है, ये निर्जीवों में नहीं होती। करेक्ट, बिल्कुल निर्जीवों में नहीं होती। अभी समझ में आया? उपापचय सिर्फ और सिर्फ सजीवों में होती है। ये क्या है? शरीर में होने वाली सारी की सारी रासायनिक क्रियाएं क्या कहलाती हैं? उपापचय कहलाती हैं, और ये निर्जीवों में नहीं होती है। अब ये जो उपापचय है ये दो तरीके की होती है, ठीक है, ये दो तरीके की है। पहली कौन सी हो गई बताइए? पहली हमारी हो गई उपचय। उपचय को क्या बोलेंगे हम? एन, क्या बोलेंगे बताइए? कमेंट में बताइए अगर आपको मालूम है तो उसके बाद मैं लिखूंगी। और दूसरा क्या होता है? अपचय, ठीक है, ओके, मैं बता देती हूँ। इसको बोलते हैं हम एनाबॉलिज्म, ठीक है, और इसको अपचय को क्या बोलेंगे हम? कैटाबॉलिज्म, ठीक है, कौन कौन से दो टाइप हो गए उपापचय के? उपचय और अपचय। ठीक है, अब उपचय क्या होता है? जो उपचय होता है, यहाँ पर जो सरल अणु होते हैं, सरल अणु होते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जो सरल अणु है, ठीक है, यानी कि सिंपल मॉलिक्यूल है, ठीक है, सिंपल एटम है, तो इनसे क्या होता है, सरल अणुओं से एक जटिल अणु बन जाता है, यानी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन जाता है। ठीक है, छोटी छोटी चीजों से मिलकर एक बड़ी सी चीज बन जाती है, सिंपल सी लाइन में ये समझो आप। अब यहां पर हम एग्जाम्पल किसका लेते हैं? चलो हम प्रकाश संश्लेषण के बारे में बात करते हैं, यानी कि फोटोसिंथेसिस के बारे में। ठीक है, फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण, है ना। हम्म, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर C यानी कि कार्बन, H, O, ये तीनों मिलके क्या करते हैं, यहाँ पर क्या होता है, इन तीनों की हेल्प से क्या बनता है, एक जटिल कार्बोहाइड्रेट बन जाता है, कार्बोहाइड्रेट, है ना। मतलब हम कह सकते हैं कि six C O two plus twelve H two O किसकी प्रेजेंस में, सनलाइट की, यानी कि सूर्य का प्रकाश। ठीक है, सूर्य का प्रकाश, ठीक है, और पर्णहरित यानी क्लोरोफिल। ठीक है, इसकी प्रेजेंस में हमें क्या मिल रहा है, इसकी प्रेजेंस में हमें मिल रहा है C six H twelve O six plus six H two O plus six O two. ठीक है, ऑक्सीजन के साथ साथ ग्लूकोज भी मिला है हमको। ठीक है, तो ये वो रिएक्शन है जो आपको याद करनी है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, याद कर लीजिएगा। ठीक है, कभी-कभी एक नंबर में आ जाती है। हम्म, ओके, ठीक है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने दूसरे टाइप की। दूसरा टाइप क्या है हमारा? अपचय। अब इस अपचय में क्या होता है, यहां पर जो जटिल अणु होते हैं, ठीक है, वो सरल अणुओं में टूट जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? सरल अणुओं में टूटकर क्या करते हैं? ऊर्जा प्रदान करते हैं। ठीक है, यहां पर क्या होता है, जो जटिल अणु हैं वो सरल अणुओं में टूट जाते हैं और क्या करते हैं फिर? ऊर्जा प्रदान करने का काम करते हैं। तो इसका क्या एग्जाम्पल ले सकते हैं हम, क्या उदाहरण ले सकते हैं? इसका उदाहरण हम ले सकते हैं श्वसन। हम्म, बोलिए, श्वसन इसका हम उदाहरण ले लें? ठीक है, चलो आप बोलते हो तो हम इसका एग्जाम्पल लेते हैं श्वसन। ठीक, श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन। ठीक है, अब यहां पर क्या होता है, यहां पर जो कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट ये जो होता है, इसके जो अणु होते हैं, कार्बोहाइड्रेट के जो अणु होते हैं, ठीक है, वो जल और कार्बन, वो जल और जल और कार्बन, ठीक है, जल और कार्बन में क्या होता है, विघटित हो जाते हैं। ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट अणु है ये किसमें टूट जाता है, जल और कार, कार्बन में टूट जाता है और क्या प्रदान करता है हमको, ऊर्जा। हम्म, क्या प्रदान कर दिया इसने, ऊर्जा प्रदान कर दी। ठीक है, इसकी केमिकल रिएक्शन क्या होगी, चलो ठीक है एक बार केमिकल रिएक्शन लिख लेते हैं इसकी। इसकी केमिकल रिएक्शन चलो यहां लिख लें, ओके चलो यहां लिख लेते हैं, C six H twelve O six plus six O two. ठीक है, किसकी प्रेजेंस में, एंजाइम। ठीक है, एंजाइम की प्रेजेंस में ये क्या देगा हमको, ये हमको देगा Six C O two plus six H two O plus ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा मतलब एनर्जी, ठीक है। तो दोनों आपको समझ में आ गए। चलिए अब अपने नेक्स्ट पे जाते हैं। तो ये तो हमें समझ में आ गया कि ये हमारा क्या है, एक विशिष्ट लक्षण है। इसको हम ओके कर देते हैं, ओके, इसको हम इन करते हैं, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं संवेदनशीलता एवं अनुकूलता, ठीक। इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं? कमेंट में बताइए इसको क्या बोलोगे आप, ठीक है। तो ये जो संवेदनशीलता एवं अनुकूलता होती है, यानी कि sensitivity and adaptation, hmm sensitivity and adaptation, correct. यहां पर क्या होता है, जो जीव होते हैं, यहां पर जीव क्या करते हैं, अपने चारों तरफ का जो वातावरण होता है, अपने चारों तरफ का जो उनका वातावरण होता है, जो जीव होते हैं वो चारों तरफ में होने वाले, मतलब किसमें, वातावरण में होने वाले परिवर्तन, ठीक है, परिवर्तनों का अनुभव अनुभव करके, उसका अनुभव करके उसके प्रति, उसके प्रति क्या करते हैं, प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया करते हैं उसके, ठीक है। जो जीव होते हैं अपने वातावरण में चारों तरफ होने वाले परिवर्तनों का अनुभव करते हैं, उनको फील करते हैं मतलब, और उनके प्रति अपनी प्रतिक्रिया करते हैं, मतलब रिएक्शन करते हैं, ठीक है। तो जिसे हम संवेदनशीलता कहते हैं, क्या बोलते हैं इसको, संवेदनशीलता, ठीक है। इसको हमने क्या बोला, संवेदनशीलता। अब इसका एग्जाम्पल आप क्या ले सकते हो, हम ले सकते हैं, इसका पहला एग्जाम्पल हो गया हमारा छुई मुई, हम्म, छुई मुई के पत्ते, ठीक है, छुई मुई का पेड़ देखा है आपने, मिमोसा, ठीक है, उसका बॉटनिकल नेम मिमोसा, ठीक है। तो ये जो छुई मुई के जो पत्ते होते हैं, जब आप इन्हें छूते हो ये खिले हुए होते हैं, पर जैसे आप इन्हें छुओगे, हल्का सा भी टच करोगे, क्या होते हैं ये वापस बंद हो जाते हैं, है ना। तो वो क्या कर रहे हैं, उनका जो इन्वायरमेंट है, वातावरण है, उसके अकॉर्डिंग, मतलब जब उसको फील करते हैं तो वो अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, अपने रिएक्शन देते हैं, ठीक। दूसरा एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं हम, जब शरीर पर, जब शरीर पर चोट लगती है, हम्म, शरीर पे क्या हुई है जी, चोट लग गई, ठीक है, जब शरीर पर चोट लगती है। अब इसका एग्जाम्पल कैसे, ठीक है, अगर कभी रोटी बनाते हो तो क्या है, कभी कभी तवा लग जाता है ना हाथ पे, तो जैसे या फिर कोई गर्म चीज आपके हाथ पे लगती है, ठीक है, तो एकदम से क्या होता है, हम अपना हाथ पीछे कर लेते हैं, वो क्या है, हमारी प्रतिक्रिया है, हम्म, कि कोई मतलब सामने से एक्शन हुआ है तो हमने रिएक्शन दिया है उस पर। या फिर कोई आपके गाल पे थप्पड़ मार दे तो आपका रिएक्शन क्या होगा एकदम, ठीक है, तो वो क्या है कि आप हो सकता है कि कुछ भी ना बोलो और हो सकता है पलट के दो आप मार दो, तो वो क्या है, कोई एक्शन हो रहा है तो उसका रिएक्शन दे रहे हैं हम, हम्म, कि अपने वातावरण से क्या हो रहा है, कि वातावरण से कोई हमारी एक्शन हुआ है कोई और हम उसको रिएक्ट कर रहे हैं उस पर, हम्म, ठीक है, तो यहाँ पर ये हुआ। अब ठीक है, तो इसको क्या बोला हमने, संवेदनशीलता, ठीक है। अब जो बाहर का वातावरण होता है, ठीक है, जो बाहर का, बाहर का जो वातावरण होता है, वातावरण, ठीक है, इसके अनुसार, इसके अनुसार खुद को, खुद को ढालना, ठीक है, खुद को ढालना या बदल जाना, ठीक है, या बदल जाना, बदल जाना क्या कहलाता है, क्या कहलाता है, अनुकूलता, ठीक है, अनुकूलता, करेक्ट, ये क्या कहलाएगा, अनुकूलता। तो ये जो अनुकूलता है और संवेदनशीलता है, ये किसमें होता है, सिर्फ और सिर्फ ये दोनों किसमें मिलेंगे आपको, सजीवों में मिलेंगे, ठीक है, सजीवों में मिलेंगे। तो इसीलिए इनको क्या बोलेंगे हम, विशिष्ट लक्षण बोलेंगे। तो इसको भी हम अपनी लिस्ट में इन करते हैं कि भाई आ जाओ, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल क्या हुआ, इसका हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, अम, इसका क्या एग्जाम्पल ले सकते हैं हम, गर्मियों में, गर्मियों में शरीर से पसीना आना, ठीक है। ये हम अपने वातावरण के हिसाब से तो चल रहे हैं ना कि भाई बहुत गर्मी हो रही है, हमको पसीना आ रहा है, फैन चला लो, तो अपने वातावरण के हिसाब से हम बदल रहे हैं ना, ठीक है। दूसरा क्या हुआ, सर्दी में, ठीक है। दूसरा क्या हुआ, जो ठंड होती है, सर्दी होती है, ठीक है, ठंड में हम क्या करते हैं, हम गर्म कपड़े पहनते हैं, है ना, गर्म कपड़े पहनना, ठीक है। तो ये क्या है, हम अपने वातावरण के हिसाब से अपने आप को बदल रहे हैं, उसमें ढल जा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा संवेदनशीलता और अनुकूलता। चलो उसको एग्जाम्पल देखें। अरे ये क्या है, ये तो एक लड़की है, देखो इसको कितनी ठंड लग रही है, इसने कितने सारे कपड़े पहने हुए हैं, मुंह भी ढका हुआ है, सर ढका हुआ है, ठीक है, इसने ग्लव्स नहीं पहने, लेकिन ये गलत बात है, है ना। हम्म, तो देखो इसने क्या किया, इसका मतलब वहां पर ठंड का मौसम है, तभी तो इसने ऐसे कपड़े पहने हैं, है ना। हाँ, तो इसका मतलब इसने अपने वातावरण के हिसाब से खुद को बदल दिया है, करेक्ट। अभी समझ में आया आप सबको? ओके, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अरे वाह, ये देखो दांत को शायद ठंड लग रही है, इसलिए जो बर्फ है वो हंस रही है, है ना। ये किसका एग्जाम्पल है, ये किसका एग्जाम्पल है? सेंसिटिविटी का मतलब जब हमें किसी चीज से, मतलब जैसे अभी हम आइसक्रीम खाते हैं, हम्म, तो आइसक्रीम खाते हैं तो दांतों में कभी झन्नाहट सी होती है ना, सेंसोडाइन जिसका हम ब्रेक देखते हैं, है ना, या कुछ मीठा खा लेते हैं तो हम ऐसे करके जो दांतों को पकड़ लेते हैं, देखा है वाला ब्रेक, बिल्कुल ये वही है सेंसिटिविटी, ठीक है। ओके, तो ये दोनों चीजें क्लियर आपको? क्लियर है तो जल्दी से कमेंट में यस लिखो कि हाँ यस मैम क्लियर हो गया है, ठीक है। चलो इस सीरीज को हम आगे बढ़ाते हैं और इसको हमने अपनी लिस्ट में इन कर लिया है, ठीक है। ओके, अब आता है जीवन चक्र। तो जीवन चक्र क्या होता है भाई? लाइफ साइकिल, लाइफ साइकिल, ठीक है। तो एक जीव की लाइफ साइकिल क्या है मुझे बताइए आप।
जल्दी से कमेंट में बताइए, ठीक है? तब तक मैं यहाँ आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। ओके ओके, कहीं नहीं जाना है, यहीं रह के कमेंट करना है और मुझे बताना है कि जीवन चक्र क्या होता है, फटाफट जल्दी से, ठीक है? तो यहाँ पर सबसे पहले क्या होता है? जन्म होता है, ठीक है? जीवन चक्र किससे शुरू होता है? हमारे जन्म से शुरू होता है, ठीक? जन्म के बाद क्या होता है? जन्म के बाद हम जन्म लेते हैं, ठीक? फिर क्या होते हैं? वयस्क होते हैं, ठीक है? वयस्क होते हैं हम। फिर क्या होता है? जनन होता है, ठीक है? फिर क्या होता है? वृद्धा अवस्था, वृद्धा अवस्था, ठीक है? इसके बाद क्या हुआ? वृद्धावस्था के बाद क्या हुआ? मृत्यु, ठीक है? उसके बाद फिर से जन्म ले लेते हैं। ये वैसे पूरे सर्किल में नहीं आया ना? हाँ, पता नहीं चला ढंग से, पर कोई बात नहीं, आप समझ गए हो ना? ओके, तो ये क्या हमारा जीवन चक्र है कि कोई इंसान, कोई जीव क्या कर रहा है? जन्म ले रहा है, ठीक है? फिर वो बड़ा हो रहा है, वयस्क हो रहा है, फिर वो जनन करता है ताकि वो अपनी प्रजाति को आगे बढ़ा सके। उसके बाद वो वृद्धावस्था में पहुंच जाता है, बुढ़ापे की तरफ, ठीक है? फिर उसकी देखो जो मृत्यु है वो तो लास्टली होनी ही होनी है, वो तो ठीक है। तो ये क्या है, फिर वो मृत्यु तक पहुंच जाता है और मृत्यु के बाद ऐसा कहते हैं कि हो सकता है वो दोबारा जन्म ले ले, है ना? तो ये क्या हमारा लाइफ साइकिल है। हमारा लाइफ साइकिल ऐसे ही चलता है, जितने भी सजीव होंगे हम सबका लाइफ साइकिल ऐसे ही चलेगा। करेक्ट? बिल्कुल, यहां तक क्लियर? कोई डाउट? अगर डाउट है तो क्या है? Doubtnut है, Doubtnut करिए, यहां से समझिए। ओके, हम्म, ठीक है। तो ये हमारा लाइफ साइकिल है और इसको क्या कर रहे हैं हम अपनी लिस्ट में बुला रहे हैं कि तुम आ जाओ। ओके, मैं इसको ओके कर रही हूँ। करेक्ट? बिल्कुल, हम्म, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ सजीवों का विशिष्ट लक्षण है। ओके, ठीक है। फिर चलिए आगे बात करते हैं। अब अगले बार हमारे पास क्या रहा है? कोशिका संरचना। ठीक है, कोशिका संरचना क्या होता है? कोशिका संरचना, कोशिका का मतलब क्या हुआ? सेल, है ना? तो स्ट्रक्चर of cell, correct बिल्कुल। अब यहां पर कोशिका संरचना में क्या होता है, इसको हम स्ट्रक्चर ऑफ सेल भी कह सकते हैं और सेल स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं, कोई मतलब दिक्कत वाली बात नहीं है, दोनों चल सकता है, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, यहां पर जो कोशिका होती है, यहां पर जो कोशिका होती है तो कोशिका वो क्या होती है, कोशिका जीवों की क्या है, जीवों की संरचनात्मक, है ना, संरचनात्मक एवं एवं क्या है, क्रियात्मक, है ना, क्रियात्मक इकाई, ठीक है। एक कोशिका क्या होती है, जीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। हम्म ठीक है। अब ये जो होता है मुख्यतः दो प्रकार की होती है कोशिका, एक और ये दो। तो कौन कौन से प्रकार हो गए जी इसके? हम्म, पहला हमारा क्या हो गया, पहला हो गया प्रो कैरियोटिक, ठीक है। पहला क्या हुआ, प्रोकैरियोटिक। सही से नहीं लिखा गया ना, टेढ़ा हो गया। तो पहला क्या है, फिर से गलत हो गया, चलो प्रो कैरियोटिक, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा क्या होता है, you karyotic, ठीक है। अब जो प्रोकैरियोटिक है इसके एग्जाम्पल क्या है, जीवाणु, जीवाणु हो गया और माइक्रोप्लाज्मा, ठीक है, जीवाणु है और माइक्रोप्लाज्मा है। और यूकैरियोटिक में क्या हो गया, जल्दी से बताइए, पादप है, जंतु है, ठीक है, कवक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कोशिका संरचना। अब ये जो कोशिका होती है ये सिर्फ और सिर्फ किसमें पाई जाती है, सजीवों में, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ सजीव, सजीवों में पाई जाती है, निर्जीवों में नहीं पाई जाती है। ठीक है, तो इसका मतलब ये भी एक विशिष्ट लक्षण है। तो जी आइए इसका भी हम welcome करते हैं अपनी लिस्ट में। आ जाओ जी, हम आपको बुलाते हैं, ओके करते हैं आपको भी हम, आपका स्वागत है। हम्म, ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं लिस्ट में, बात करते हैं गति की। गति यानी मूवमेंट। ठीक है, अब ये क्या है? ये एक मुख्य लक्षण है। हम्म, ये क्या है? मुख्य लक्षण है। अब ये जो गति है ये सजीवों में होती है। हम्म, तो आप क्या कहोगे, ये विशिष्ट लक्षण है या सिर्फ लक्षण है? गति क्या हुआ? एक जगह से दूसरी जगह जाना, चाहे भोजन की तलाश में जाना है, घूमने के लिए जाना है, घर से स्कूल जाना है, कुछ भी गति कर रहे हो ना आप। हम्म, तो गति क्या है? मैं कहूँ ये जो बोर्ड है ये गति कर रहा है, क्या कहोगे आप? कर रहा है गति? नहीं कर रहा, ये तो अपनी जगह ही है ना। मैं कर रही हूँ गति, यहाँ से वहां, वहां से यहाँ, ऐसी कर रही हूँ मैं, मैं गति कर रही हूँ, वो नहीं कर रहा है। पेन मेरे हाथ में है, है तो निर्जीव, लेकिन मेरे साथ साथ ये भी गति कर रहा है, कर रहा है, तो क्या ये सजीव है? नहीं है, क्योंकि ये मेरी हेल्प ले रहा है। ठीक है, तो आप क्या कहोगे, ये मुख्य मतलब लक्षण है या विशिष्ट लक्षण है? तो मैं कहती हूँ कि इसको मैं विशिष्ट लक्षण में नहीं लेकर आ रही। कुछ लोग इसको विशिष्ट लक्षण में लाते भी हैं कि भाई ये तो सिर्फ जो, अ, सजीव है वही करते हैं, लेकिन गति तो निर्जीव भी करते हैं। जैसे कार है, कार भी तो गति कर रही है ना, भले चाहे वो हमारी मदद से कर रही है। हम्म, साइकिल है, बाइक है, तो वो सब भी गति कर रहे हैं ना। ठीक है, ओके, तो इसको क्या करते हैं हम, इसको भी अपने लिस्ट से हमें आउट करना पड़ेगा। कर दें क्या? कमेंट में बताइए कि इसको अपनी लिस्ट से हम आउट करें कि नहीं करें। चलिए ठीक है, इसको हम अपनी लिस्ट से आउट नहीं करते हैं, तो इनका भी हम स्वागत करते हैं अपने लिस्ट में। ठीक है, आ जाइए जी, आपका भी welcome है। ओके ओके टेस्टेड। ठीक है, तो जो गति होता है वो सजीवों का ही विशिष्ट लक्षण होता है। ठीक है, भले चाहे निर्जीव जो है कार है, साइकिल है या बाइक है, वो गति कर रहे हैं, हम्म, लेकिन वो हमारी मदद से कर रहे हैं। ठीक है, तो इसीलिए ये क्या है, ये सिर्फ सजीवों का विशिष्ट लक्षण है। ठीक है, हम्म, जो मैंने बोला उस पर कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, ओके, चलो अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हम बात करते हैं अब श्वसन की। श्वसन यानी रेस्पिरेशन की। ठीक है, रेस्पिरेशन, ठीक है। अब यहाँ रेस्पिरेशन में क्या होता है, जो जीव होते हैं क्या करते हैं वो रेस्पिरेशन, यहाँ पर जो जीव है वो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने के लिए, करने के लिए क्या करते हैं बताइए जल्दी से, किस किस को पता है? के लिए ऑक्सीजन का यूज करते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन का यूज करते हैं, करेक्ट है बिल्कुल। तो ये क्या है, जो श्वसन है, रेस्पिरेशन है, ये सिर्फ और सिर्फ सजीवों में पाया जाता है। ओके, किन में पाया जाता है ये? सजीवों में पाया जाता है, ठीक है। तो इसको भी हम अपने लिस्ट में welcome करते हैं। ओके, ये निर्जीवों में नहीं पाया जाता है, ठीक है, निर्जीवों में नहीं पाया जाता है, इसलिए ये एक विशिष्ट लक्षण है, ठीक है। ये तो ठीक है, इसकी इक्वेशन क्या बनेगी वो बताइए आप मुझे एक बार, इसकी इक्वेशन लिख लें। हाँ ठीक है, तो इसकी इक्वेशन बनेगी C six H twelve O six plus six O two, ये हमें क्या देगा, सिक्स सी ओ टू देगा, प्लस हमको क्या देगा, सिक्स एच टू ओ देगा, प्लस हमको क्या देगा, प्लस हमको ऊर्जा देगा, एनर्जी देगा, ठीक है। कितनी, 673 किलो कैलोरी। ओके ठीक है, यहां क्या है, 40% एटीपी की ऊर्जा है, एटीपी ऊर्जा, ठीक है, और सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट क्या है, ऊष्मा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं ना, सभी को समझ में आया? नहीं आया तो आप पूछ लीजिए कमेंट में, ओके ठीक है। अब ये जो श्वसन है इसको हमने क्या किया है, दो भागों में विभाजित किया है, मतलब ये दो टाइप का होता है। हम्म, श्वसन क्या है, दो टाइप का है। पहला क्या है हमारा, पहला क्या है बताइए जल्दी से कमेंट में बताइए कि श्वसन कितने तरीके का होता है, तब तक मैं यहाँ लिखती हूँ। हाँ, तो पहला हमारा हुआ वायवीय, ठीक है, और दूसरा क्या हुआ? अवायवीय, ठीक है, एरोबिक और एनारोबिक। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो वायवीय होता है इसमें हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन का यूज करते हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है एरोबिक में क्या करते हैं हम, ऑक्सीजन का यूज करते हैं। ठीक है, और जो अवायवीय, अवायवीय है यहाँ क्या करते हैं हम, ऑक्सीजन का यूज नहीं करते हैं। हम्म, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं? ठीक है, तो इसको हमने अपनी लिस्ट में पहले ही ओके कर लिया है। ओके, इनका welcome हो चुका है। तो आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलिए इसके बाद आगे कौन है हमारे पास? पोषण आता है हमारे पास। अब मैं आपसे पूछती हूँ पोषण क्या होता है, जल्दी बताइए। पोषण होता है न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन, ठीक है। ये क्या होता है, शरीर को, जो शरीर होता है, शरीर को सामान्य रूप से, हमारे शरीर को सामान्य रूप से सारी क्रिया करने के लिए, सारी की सारी शरीर सारी क्रिया करने के लिए, सारी क्रिया करने के लिए ऊर्जा की जरूरत होती है। ठीक है, है ना। जब तक हमें एनर्जी नहीं होगी हम काम कैसे करेंगे, बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। और जब एनर्जी नहीं, उसकी हमारे अंदर जितनी भी रासायनिक क्रियाएं हो रही है, मतलब केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं, उनको भी किसकी नीड है भाई, उनको भी जो है किसकी नीड है, ऊर्जा की नीड है। और ये ऊर्जा कहाँ से मिलेगी हमको, एनर्जी पोषण से मिलेगी। और पोषण किससे मिलेगा हमें, भोजन से। जो भोजन हम खाएंगे उससे हमें क्या मिलेगी, ऊर्जा मिलेगी। और अच्छा खाना खाएंगे तो वो क्या कहलाएगा, पोषण कहलाएगा, है ना। ठीक है, अब ये जो पोषण होता है ये दो प्रकार का होता है जी। ठीक है, ये क्या हुआ, कलर चेंज नहीं हुआ, ये दो प्रकार का होता है। कौन कौन से दो प्रकार होते हैं? एक हो गया स्वपोषी, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया, परपोषी। ठीक है, अब ये जो स्वपोषी होता है यहाँ पे क्या होता है, तो स्वपोषी जो होता है यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर भोजन जो होता है स्वयं बनाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो भोजन होता है स्वयं बनाते हैं। स्वयं का मतलब खुद, ठीक है, ऐसे जीव जो अपना खाना खुद बना रहे हैं, जैसे कि पेड़ पौधे।
करेक्ट? समझ में आया? जिसको हम क्या बोलते हैं स्वपोषी को? ऑटोट्रॉप्स। करेक्ट? अब परपोषी यानी कि हेटेरोट्रॉप्स। तो यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पर जो जीव होते हैं वो जीव क्या करते हैं? स्वयं अपना खाना नहीं बनाते हैं, स्वयं अपना भोजन नहीं बनाते हैं, वो दूसरों पे डिपेंड होते हैं। स्वयं खाना नहीं बनाते हैं, नहीं बनाते। वो क्या होते हैं? दूसरों के ऊपर डिपेंड होते हैं कि भाई तुम मुझे खाना ला के दे दो और मैं खा लूं, ये तुमने बना लिया तो चलो मैं तुम्हारे पास आ जाता हूँ। हम्म, जैसे कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो स्वपोषी होते हैं, वो अपना खाना खुद बनाते हैं। उन पेड़ों को कौन खाता है? उन पेड़ों को डियर खाता है, रैबिट खाता है, ठीक है। तो वो तो बनी बनाई चीज खा रहे हैं ना, हाँ, खुद तो नहीं बना रहे कि खुद जाके पेड़ उगा रहे हैं, नहीं ना, वो रेडीमेड चीज खा रहे हैं, रेडीमेड उनको बड़ा बड़ा है पेड़ मिल गया है, है ना। तो वो क्या है? वो हेटेरोट्रॉप्स है, मतलब वो परपोषी है, दूसरों पर डिपेंड है। और पेड़ पौधे क्या है? वो अपना खाना खुद बना रहे हैं, किसी की हेल्प नहीं ले रहे, तो वो क्या है? स्वपोषी है, ठीक है। और ये जो पोषण की जो पोषण का जो लक्षण है वो ओनली एंड ओनली किसमें आता है? हमारे सजीवों में, ठीक है। तो आइए welcome करते हैं इनका भी हम अपनी टीम में। हमने इनको भी welcome कर लिया है कि ये विशिष्ट लक्षण है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं उत्सर्जन की। उत्सर्जन यानी एक्सक्रीशन, ठीक है, एक्सक्रीशन। अब जी एक्सक्रीशन में क्या होता है? एक्सक्रीशन में जो हमारा शरीर होता है इसमें हम भोजन भी खा रहे हैं, ठीक है, अनाप शनाप चीजें भी खा रहे हैं, बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं हमारे शरीर में, तो ये सब हो रहा है। तो अच्छी चीजें बनने के साथ साथ कुछ खराब चीजें भी बन रही होंगी जो हमारे शरीर के लिए यूजफुल भी नहीं है और हमें नुकसान भी देंगी, मतलब हार्मफुल भी हो सकती है। तो क्या होता है? हम्म, उत्सर्जन वो प्रोसेस होता है जहां से हमारा शरीर क्या करता है, अपशिष्ट जो पदार्थ होते हैं, हम्म, अपशिष्ट पदार्थ ये जो होते हैं इनको शरीर से गेट आउट कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं, तुम जाओ बाहर, ठीक है, बाहर निकाल देते हैं।
क्लियर सबको? तो उत्सर्जन में क्या हो रहा है, जो हमारा शरीर होता है वो अपशिष्ट पदार्थों को क्या कर रहा है, शरीर से गेट आउट कर रहा है। तुम जाओ, मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, चलो इसकी रिएक्शन लिख लेते हैं एक बार। ओके, रिएक्शन में क्या दिखाते हैं हम, ठीक है, CO2 का उत्सर्जन दिखाते हैं। CO2 जो है उसको, उसका एक्सक्रीशन दिखाते हैं हमारी बॉडी से, क्योंकि CO2 हमारे लिए नुकसान वाली चीज है, हमारी बॉडी उसको अंदर नहीं रख सकती है। करेक्ट, ओके। तो जी यहाँ पर C six H twelve O six plus six O two, यहाँ क्या हो रहा है, six O two plus six H two O, correct. इसके साथ साथ एनर्जी भी बन रही है, ठीक है, सिक्स सी ओ टू, इसके साथ साथ energy six seventy three kilo calorie. Okay, तो यहां से क्या हो रहा है, हमारा CO2 बाहर हो रहा है। तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं, CO2 का उत्सर्जन, और ये भी सिर्फ सजीवों में होता है, निर्जीवों में नहीं होता है। तो आइए welcome करते हैं हम उत्सर्जन यानी एक्सक्रीशन का अपने लिस्ट में। Come to my list, okay, tested, correct. तो ये भी एक विशेष लक्षण है, ये निर्जीवों में नहीं मिलता है। तो आज हमने क्या पढ़ा, फटाफट रिवाइज कर लें, क्योंकि I hope आप सभी को यहां तक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि हमने क्या पढ़ा है। करेक्ट, ठीक है। हमने क्या पढ़ा, सजीव और निर्जीव में क्या अंतर होता है, हम्म, जीव क्या होते हैं, ठीक है, अच्छा हाँ, फिर जीव, जीव क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा कि भाई कुछ लक्षण होते, जो जीव होते हैं उनमें गुण होते हैं, और गुण कैसे होते हैं, जिनमें लक्षण भी होते हैं और कुछ विशेष लक्षण भी होते हैं। गुण का मतलब, हम्म, तो हमने एक लिस्ट बनाई भाई, और उस लिस्ट में हमने कुछ पॉइंट्स डाले मेन, और फिर उसके बाद उन्हें विस्तार से पढ़ा कि कौन से लक्षण हैं और कौन से विशेष लक्षण हैं जो एक सजीव को निर्जीव से अलग कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, अलग कर देते हैं। तुम टाटा बाय बाय कर लो, हम्म, ठीक है। तो ये सब हमने पढ़ा। यहाँ तक किसी को कोई डाउट? और अगर डाउट है तो क्या करना है, Doubtnut करना है, क्योंकि यहीं से होगा, ठीक है। हमारी पृथ्वी पे बहुत सारे जीव हैं। देखो हमारी ये पृथ्वी है, ठीक है, और सिर्फ हमारी पृथ्वी पर सिर्फ एक ही तरीके का जीव नहीं है। वहाँ क्या है, देखो ये शेर भी है, है ना, वहाँ ये मेंढक भी है, और देखो पैरट भी है, और क्या है, आ, यहाँ कौआ भी बैठा है, और भी देखो कितने सारे यहाँ जीव है, है ना। तो यहाँ क्या है, यहाँ पर हम किन की बात कर रहे हैं? हम अगर पृथ्वी पे बात कर रहे हैं तो ये सब क्या है, देखो पेड़ भी है, है ना। तो यहाँ हम किसकी बात कर रहे हैं, हम सजीवों की बात कर रहे हैं। ये सब कौन है, सजीव है, और ये अलग-अलग प्रकार के हमारी पृथ्वी पर पाए जाते हैं, राइट। और ये क्या है, बहुत सारे नंबर्स में होता है। अगर हम इस चीते की बात करते हैं तो ये बहुत सारे नंबर्स में, लेकिन अब तो ये क्या है, अब बेचारे कम नंबर्स में रह गए ना। ये हो गया, शेर हो गया, तो इनको क्या है, रिजर्व में रखा जाता है ताकि इनकी जो प्रजाति है वो खत्म ना हो जाए। लेकिन अगर हम बात बंदरों की करते हैं, कहाँ गया बंदर, बंदरों की करते हैं, मेंढकों की करते हैं, या तोता हो गया, तो क्या है, तो बहुत सारे नंबर्स में, ठीक है। अब ये जो तरह तरह के जो जंतु हैं ये बहुत सारे नंबर्स में, बहुत सारी संख्या में मौजूद हैं। तो ये क्या है, हमारी अर्थ पे मौजूद हैं। तो ये सारे जो संख्याएं हैं, ये सारे जो नंबर हैं, ये क्या कहलाते हैं, जल्दी से बताइए। ये कहलाते हैं जैविक विविधता, या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं, बायोडाइवर्सिटी। तो ये क्या कहलाएंगे, बायोडाइवर्सिटी कहलाएंगे। अब ये जो बायोडाइवर्सिटी है, ठीक है, या फिर जैविक विविधता है, इसको और क्या बोल सकते हैं हम, इसको जैविक विविधता को हम दूसरा नाम क्या दे सकते हैं, जैव विविधता, ठीक है। क्या है, जैव विविधता। अब पृथ्वी पर, ठीक है, अब पृथ्वी पर मौजूद मौजूद जीवन की जीवन की सभी विविधताओं सभी विविधताओं सभी विविधताओं को संदर्भित करती है। ये जो जैव विविधता है ये क्या करती है, हमारी पृथ्वी पर मौजूद सभी जीवन, अ, मौजूद जीवन की सभी विविधताओं को संदर्भित करती है, ठीक है। आगे बढ़ के देख लेते हैं। तो अभी देखो हमने जैविक विविधता के बारे में बात कर रहे थे, है ना। तो ये जो जैविक विविधता है ये क्या है, हमने क्या बोला कि पृथ्वी पर उपस्थित जीवों की संख्या, कि हमारी पृथ्वी पर जो जीव उपस्थित हैं, है ना, जो हमारी पृथ्वी पर जीव उपस्थित हैं उनकी संख्या, मतलब वो कितने नंबर में है, है ना, और उनके कितने प्रकार हैं, नंबर और प्रकार, इसको क्या बोलेंगे हम, जैविक विविधता बोलेंगे इसको, ठीक है, कि हमारी पृथ्वी पर कितने, जितने जीव उपस्थित हैं उनकी संख्या और उनके प्रकार, ठीक है, वो क्या कहलाएंगे? वो कहलाएंगे जैविक विविधता। करेक्ट, बिल्कुल। ओके, अगला देखें, अब तक ज्ञात और वर्णित प्रजातियों की संख्या भिन्न भिन्न है। मतलब जो हमारे साइंटिस्ट हैं, हमारे वैज्ञानिक हैं, वो क्या करते हैं, लगभग हर साल दूसरे तीसरे साल क्या करते हैं, जितनी भी प्रजातियां होती हैं उनको फिर से कैलकुलेट करते हैं कि हो सकता है कि भाई आज क्या है, आज दस नई प्रजातियां आ गई हो अचानक से, हाँ कहीं ना कहीं म्यूटेशन हो जाता है तो जीन्स में तो क्या होता है, कोई नई चीज बन जाती है, है ना। तो हो सकता है कि भाई अगर आज दस थी तो कल वो बारह हो जाए, या हो सकता है कि परसों को वो आठ हो जाए, है ना। तो हमारे वैज्ञानिकों ने क्या किया है, बताया है कि जो संख्या है वो भिन्न भिन्न है और ये लगभग 1.7 से 1.8 मिलियन के बीच में होती है। ठीक है, कहीं कहीं आपको ये 1.7 दिख जाएगी, कहीं कहीं 1.8 दिख जाएगी, तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना है, आप लिख सकते हैं 1.7 टू 1.8 के बीच में। ठीक है, इतनी भी हो सकती है और इतनी भी हो सकती है। करेक्ट है बिल्कुल। ओके, चलिए अब आगे हमारे पास आता है प्रत्येक जीव का एक मानक नाम होता है। ठीक है, एक मानक मतलब जिस नाम से हम उसे जानते हैं। ठीक है, मानक नाम होता है जिससे वह उसी नाम से जाना जाता है। अगर शेर है तो वो उसका मानक नाम है, हाँ, वो उसी नाम से जाना जाता है ना, जो शेर का जो जूलॉजिकल नेम जो होगा, ठीक है, वो उसी नाम से जाना जाएगा। करेक्ट। और इस प्रक्रिया को नाम पद्धति कहते हैं। और जो वो नाम हमने उसका रख दिया है ना शेर का, ठीक है, जो नाम रख दिया है उसे हम क्या कहेंगे, नाम पद्धति कहेंगे। ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, नॉमेनक्लेचर कहते हैं। करेक्ट। ओके, तो अब जो हम ये बोल सकते हैं कि जो जीव है, यहाँ आप जीव देखो, ये जो जीव है, इन जीवों की जो विविधता है वो बहुत विशाल है, है ना। चाहे वो घर में उगने वाले गमले में एक छोटा सा पेड़ हो और जंगल में उगने वाला या फिर बगीचे में उगने वाला जो पेड़ है उसकी तुलना में देखें तो दोनों में विविधता है। हुँ? वही अगर हम बात बगीचे में उगने वाले पेड़ की जंगल में उगने वाले पेड़ों से करते हैं तो वहां भी भिन्नता हमें देखने को मिलती है, है ना। घर में पाए जाने वाले कीड़े मकोड़ों से लेकर जंगलों में पाए जाने वाले खूब बड़े बड़े मकड़ियों तक भिन्नता है। हमारे घरों में पाए जाने वाले पालतू जानवरों से लेके जो बहुत प्यारे होते हैं, जंगलों में पाए जाने वाले खूंखार जानवरों तक बहुत भिन्नताएं हैं, है ना। बहुत सारे डिफरेंस है उनके नेचर में, उनके थोड़ा बहुत खाने पीने में, उनके बिहेवियर में बहुत डिफरेंस है, है ना। तो ये ऐसे कई जीव हैं, इन जीवों के अलावा ऐसे कई जीव हैं जो हमारे आसपास, हमारे वातावरण में, हमारे सराउंडिंग्स में भी मौजूद हैं, है ना। और मज़े की बात यह है कि उनको हम अपनी नग्न आंखों से, मतलब नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं। क्या मुझे यहाँ दिख रहा है? क्या आपको दिख रहा है अपने आसपास कि भाई मेरे आसपास ये जीव है? नहीं दिख रहा है ना, क्योंकि हमारी आंखें नेकेड है। जब तक कि हम अब उनको मतलब माइक्रोस्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी से नहीं देखेंगे, वो जो जीव हैं वो हमें नहीं दिखाई देंगे। ओके, अब ये जो जीव हैं वो सांस के द्वारा भी हमारे शरीर में जा सकते हैं, पानी के द्वारा, खाने के द्वारा, बहुत तरीकों से जा सकते हैं, पर नेकेड आई से, नग्न आंखों से उनको हम नहीं देख सकते। करेक्ट है बिल्कुल। ओके, तो अब ये भी कह सकते हैं हम कि घने जंगल जो होते हैं ना, वहां पर जो विविधता है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि वहां बहुत प्रकार के अलग-अलग तरीके के खूब सारे नंबर्स में क्या है, जीव जंतु वहां मौजूद हैं, पादप मौजूद हैं, जो हर कोई अलग-अलग है अपने आप से। ठीक है, जैसे स्कूल होता है, है ना, स्कूल के क्या है कि छोटी क्लास से लेके बड़ी क्लास तक बहुत सारे बच्चे होते हैं। हम्म, अब वो जो स्कूल होता है, अगर उस वो स्कूल के एक छोटी सी जगह है, वहीं अगर हम यूनिवर्सिटी की बात कर लेते हैं या बड़े जो कॉलेज कॉलेज होते हैं जहाँ खूब सारी ब्रांचेस होती है। स्कूल में क्या हुआ कि भाई हमें पता है कि हमें एक से लेके बारह तक पढ़ना है, लेकिन जो कॉलेज होते हैं ना वो खूब सारी ब्रांचेस होती हैं कि एक ही कॉलेज में जी एमबीबीएस भी हो रहा है, बीडीएस भी हो रहा है, इंजीनियरिंग भी हो रही है, मीडिया से भी हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो जो भिन्नताएं हमको ज़्यादा देखने को मिलेंगी, विभिन्नताएं, वो कहाँ? वहाँ देखने मिलेंगी जहाँ पर एक खूब सारे कोर्स एक साथ हो रहे हैं। विभिन्नताएं हमको, जो विविधताएं हैं वो स्कूल में भी दिखेंगी, लेकिन स्कूल में बहुत कम दिखेंगी क्योंकि वहाँ लिमिटेड हो गया है। पर कॉलेज में क्या है, एक ब्रांच है, दो ब्रांच है, तीन ब्रांच है, खूब सारी हो जाती है ना कि अच्छा ये वाली ब्रांच है, ये एमबीए वाले हैं, वो बीबीए वाले हैं, ये बायोटेक वाले हैं, वो बीटेक वाले हैं, है ना, ये लॉ वाले हैं, ये डॉक्टर हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो वहाँ डाइवर्सिटी ज़्यादा है। करेक्ट है।
ओके, ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं कि इतने सारे जीवों में विभिन्नताएं मौजूद हैं, हम्म, खूब सारी विभिन्नताएं हैं। तो ये जो जीव हैं, ये जो जीव हैं, तो चाहे वो ये पादप हो या फिर ये जंतु हो, ठीक है, तो इनके नाम याद रखने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, है ना, कि भाई हो सकता है ये जो शेर है इसको मेरे शहर में कुछ और कहते हैं, आपके शहर में कुछ और कहते हैं, या आ, ये जो गिलहरी है इसको हमारे यहाँ कुछ और कहते हैं, आपके कुछ और कहते हो, पेड़ है बरगद का, इसका कुछ हो सकता है अलग नाम हो, है ना। तो इतनी सारी ये जो विविधताएं हैं, मतलब डिफरेंसेस हैं नामों के, तो इनको नाम को याद करने में हम सबको परेशानी होती है। अच्छा ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आप मुझे बताइए कि शेर को आपकी जगह पर क्या बोलते हैं? जो शेर होता है, ठीक है, उसको अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से जाना जा सकता है, है ना। अरबी में भी इसको कुछ और बोलते हैं, जैसे हम शेर बोलते हैं, अरबी में इसे कुछ और बोलते हैं। गूगल हर चीज़ के लिए यूज़ करते हो तो भाई इस चीज़ के लिए भी यूज़ करके देखो कि कौन सी जगह का नाम हम हमारे यहाँ ये है तो दूसरी जगह पर क्या है। ये होमवर्क है, कर लेना, क्योंकि हो सकता है कहीं ना कहीं आपके काम आ जाए। और मज़ा भी बहुत आता है ऐसे सर्च करने में कि हाँ ये हमारे यहाँ ना इसको ये बोलते हैं, तुम्हारे यहाँ क्या बोलते हैं, आपस में पूछो ना। ये कमेंट बाजी होती है, इतने सारे आप लोग कमेंट्स करते हो, काम की चीज़ पूछ लो। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब। ठीक है, तो इन सबको ना, इन सबके जो नाम है ना, उनको याद करने में बहुत परेशानी ना हो, इसी वजह से हमारे महान वैज्ञानिकों ने क्या दिया है, नाम पद्धति दी है। ठीक है, क्या दी है, नाम पद्धति दी है, जिसको हम नॉमेनक्लेचर बोलते हैं। तो नाम पद्धति से क्या होता है? हम्म, अगर एक क्वेश्चन आए कि भाई नाम पद्धति, नाम पद्धति से क्या होता है, क्या होता है, तो आप लोग क्या बोलोगे? नाम पद्धति से क्या होता है? नहीं पता, अभी तो मैंने बताया। चलो, इससे क्या होता है, जीव की पहचान होती है, जीव की पहचान। ठीक है, अब जी ठीक है, जीव की पहचान हो गई। अब क्या हुआ कि ठीक है, अब हमारे पास कोई जीव है, इसकी पहचान मैंने कर ली है कि अच्छा ये जो फलाना जीव है वो ये है। अब तो इससे क्या होगा, जब किसी जीव का हमें कुछ पता होगा कि ये क्या है, तो उससे क्या होगा, हम उसका वर्गीकरण कर सकते हैं। वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन।
कि भाई इसका वंश क्या है, इसकी जाति क्या है, ये कौन से वर्ग का है, ठीक है। और मतलब यही सारी चीज़ें कि हम पता कर सकते हैं, हम वहाँ पे वर्गीकरण कर सकते हैं इसका, ठीक। अब जब वर्गीकरण कर दिया है, हमें पता है इसका वंश ये है, जाति ये है, वर्ग ये है, ये ये है, गण ये है, ये सब ये है, तो तब जाके फाइनली जो हमारे वैज्ञानिक हैं वो क्या करते हैं, इसका नामकरण करते हैं आगे चलकर, नामकरण, ठीक है। तब वहां पे इसको नाम देते हैं कि अच्छा ये चीज ये है तो इसका नाम इसके वर्गीकरण के हिसाब से ये रख देते हैं। कोई भी नाम फालतू में नहीं रखा जाता है, कुछ लॉजिक होता है, कुछ मीनिंग होता है, तब हम उसका नाम रखते हैं। हम्म ठीक है, चलो अभी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, हमने क्या बात करी कि यहाँ पर ये जो वर्गीकरण है इसके बाद क्या हो रहा है, नामकरण हो रहा है। हम्म सबको क्लियर यहाँ तक? चलिए ठीक है। फिर अच्छा ये सब जो हम कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं बताइए, ये सब हम क्यों कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? अरे भाई सजीवों के लिए कर रहे हैं, है ना। ये सब हम सजीवों के लिए कर रहे हैं। आप सजीवों में कौन आते हैं भाई? ये सब आप लोग निर्जीवों के लिए तो करोगे नहीं ना। इतनी मेहनत एक बोर्ड के लिए, एक चेयर के लिए, एक पेन के लिए कौन करेगा? कोई नहीं करेगा। हम्म तो ये हम सजीवों के लिए कर रहे हैं, ठीक है। अब सजीवों में कौन आते हैं? सजीवों में हमारे आते हैं जी, पहले तो आ गए पादप, है ना। पहले कौन आ गए? हमारा जो पादप जगत है, ठीक। और दूसरा क्या आया हमारा? दूसरा आया जंतु, जंतु जगत, ठीक है। दूसरा क्या आया? जंतु जगत आया। अब ये जो पादप जगत है, यहाँ पे हम किसके बारे में पढ़ते हैं? पौधों के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। पौधों यानी कि वनस्पति, ठीक है। किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम? वनस्पति विज्ञान के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसको हमने क्या बोला था? बॉटनी। याद है आपको? हमने क्या बोला था? वनस्पति विज्ञान क्या होता है? बॉटनी होता है, जहां पर हम पादपों के यानी कि पौधों के बारे में पढ़ते हैं। अब जंतु क्या हुआ बताइए, जंतु क्या हुआ? तो यहाँ पर हम किसके बारे में पढ़ते हैं? जंतुओं के बारे में पढ़ते हैं, है ना। यहाँ पर किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम? जंतुओं के बारे में पढ़ रहे हैं। और इसको हमने क्या बोला था? ज़ूलॉजी बोला था, है ना। ये क्या है? जंतु विज्ञान है, ये क्या है? जंतु विज्ञान है, जहां पर हम जंतुओं के बारे में पढ़ते हैं। करेक्ट है बिल्कुल, ओके। इसको हमने जूलॉजी बोला था, राइट, ठीक है। अब ये जो हमारा पादप जगत है, ठीक है, तो जो हमारे वैज्ञानिक हैं उन्होंने इस पादप जगत के लिए एक कोड बनाया था। हम्म, एक कोड बनाया था किन्होंने? भाई एक संस्था है आई सी बी एन, ये एक संस्था है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन है ये एक। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने बोला कि भाई जितने भी पादप हैं उन सबके एक नाम, मतलब उनका क्या होगा, अगर एक कमल का फूल है, हम्म, तो जो कमल का फूल है इसको हम जानते हैं लोटस होता है, हम्म, लेकिन लोटस कौन जानेगा, जो पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है। देखो जनरली बोला जाए तो जो पढ़े लिखे लोग हैं, अब जो लोग नहीं पढ़ पाते उनको कमल का फूल ही मालूम होगा, मालूम होगा। तो अगर वो कहीं किसी दूसरे कंट्री से आए हुए लोगों को बोलेंगे भाई कमल का फूल, हो सकता है उनको ना पता हो कि भाई कमल का फूल क्या होता है, है ना। तो इन्होंने बोला कि क्यों ना ऐसा नाम रखा जाए, एक ऐसा पर्टिकुलर नेम हर एक पादप के लिए कि जिसे यहाँ के लोग भी जाने और मतलब पूरे पूरे वर्ल्ड के लोग उसी नाम से जाने उसको, ठीक है। तो इस संस्था का क्या नाम था? International international code of botanical nomenclature, ठीक है, यानी कि आईसीबीएन। तो जो पादपों के नाम होते हैं वो पादपों के जो नाम होते हैं वो इन्हीं के द्वारा रखे जाते हैं, ठीक है। वही जो जंतु है, ठीक है, यहाँ क्या होता है, इनका कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? आईसीजेडएन, ठीक है, ICZN, B for botany और Z for zoology, correct. क्या है इनका? इंटरनेशनल इंटरनेशनल कोड ऑफ क्या है? International code of zoology, zoological nomenclature, nomenclature, correct बिल्कुल। अब ये दोनों क्या करते हैं, ये दोनों हम्म, ये जो अपना आईसीबीएन है और आईसीजेडएन है, ये क्या है? ये है हमारे नाम पद्धति, नाम पद्धति, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय कोड के द्वारा, अंतरराष्ट्रीय कोड के द्वारा इनका नामकरण होता है, ठीक है। तो ये नाम पद्धति जो होती है इंटरनेशनल कोड के द्वारा इनका नाम पद्धति के थ्रू इनका क्या हुआ, नामकरण हो गया। जैसे अपना नामकरण होता है, क्या होता है, कुछ भी है, हम पंडित जी को बुलाते हैं कि भाई पंडित जी आप आइए और नामकरण कीजिए। हम्म, तो ऐसे ही यहाँ क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय जो कोड का जो ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, वो ही लोग, चाहे वो आईसीबीएन हो या फिर आईसीजेडएन हो, ठीक है, आईसीबीएन वाले पादप जगत का नाम रखेंगे और आईसीजेडएन वाले जंतु जगत का नाम रखेंगे, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं होता ना कि लाला की दुकान पर जाके हम कहते हैं कि लाला जी लाला जी हमारे बच्चे का नामकरण कर दो, नहीं ना, हम क्या करते हैं, पूरी विधि के अनुसार हम लोग पंडित जी को बुलाते हैं, घर में पूजा करवाते हैं, फिर नामकरण करते हैं। ऐसा ही होता है, है ना। बिल्कुल उसी तरीके से इन दोनों के लिए भी अलग-अलग लोग हैं। पादप के लिए आईसीबीएन और जंतु के लिए कौन है, आईसीजेडएन। यहां तक समझ में आया? नहीं आया समझ में? तो Doubtnut करो, अगर कोई डाउट है तो यहीं से तो होगा, है ना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगर हम इसको कैसे समझे, चलो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। हम्म? आ, हम एग्जाम्पल लेते हैं पादप में लौकी का। लौकी कौन कौन खाता है लौकी? मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, आपको पसंद है? ठीक है, हम लौकी की बात करते हैं। लौकी को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बॉटल गार्ड। हम्म, क्या बोलते हैं? बॉटल गार्ड, ठीक है। अब अगर मैं किसी सब्जी बेचने वाले से बोलूं भाई मेरे को बॉटल गार्ड दे दो, तो क्या क्या कहेगा वो? जी मैडम ये क्या होता है, ऐसे बोलेगा? उसको थोड़ी मालूम है कि ये बॉटल गार्ड क्या होता है, नहीं मालूम ना। या आजकल केस बदल गया है, हो सकता है कि इक्का दुक्का को मालूम हो कि बॉटल गार्ड क्या होता है। हम्म, ठीक है। तो लौकी जो होता है, मेरे यहाँ तो लौकी बोलते हैं, आप क्या क्या बोलते हैं बताओ कमेंट में, क्या बोलते हैं आपके यहाँ लौकी को? इसका जनरली कॉमन नेम और भी हो सकते हैं, कहीं कहीं इसको क्या बोलते हैं, कलर चेंज करके बताती हूँ। कहीं कहीं इसको क्या बोलते हैं, लौका। अजीब सा नाम है ना, हाँ लौका बोलते हैं। कहीं कहीं इसको क्या बोलते हैं, घिया, ठीक है। और लौकी तो मैंने बता ही दिया है, हो सकता है कि अगर आप कहीं और से देख रहे हो तो इसे कुछ और भी बोलते हो। हम्म, लेकिन इसका जो आ, इन्होंने आईसीबीएन वालों ने नाम रखा है, इसका क्या नाम रखा है? इसका नाम रखा है उन्होंने ये दिख नहीं रहा ना इसके ऊपर। उन्होंने नाम रखा लेजिनेरिया। ये लेजी नहीं है, लेजी नहीं है। क्या लगता है आपको ये लेजी है? आ, लेजिनेरिया सिसेरिया, लेजी नेरिया, ठीक है, सिसेरिया, सिसेरिया, ठीक है। तो ये जो आईसीबीएन वाले थे, इन्होंने भाई इस मतलब चीज को रोकने के लिए कि भाई लौकी, लौका, घिया, ये सब, कि अगर मैं कहीं विदेश में जाके बोलूंगी कि I want लौकी, तो क्या बोलेगा, मैडम what is लौकी, क्या होता है लौकी? उसको हो सकता है नहीं बताओ, हाँ। लेकिन बहुत सारी शॉप्स ऐसी होते हैं जहाँ, मतलब बहुत सारे अच्छे अच्छे शॉप्स होते हैं जहाँ पर इनके बोटेनिकल नेम भी लिखे हुए होते हैं, अगर आपको मालूम हो तो। हम्म, तो अगर हो सकता है मैं वहां जाके बोल दूं, मैं उनसे बात करूं कि लेजिनेरिया सिसेरिया, तो कहेगा okay you want bottle gourd, ठीक है, तो हो सकता है वो समझ जाए ऐसे। तो लेजिनेरिया सिसेरिया इसका आईसीबीएन वालों ने नामकरण कर दिया कि अब तुमको इसी नाम से पूरे पूरे वर्ल्ड में जाना जाएगा, ठीक है, ओके। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम जंतु की बात करें तो जंतु में कौन सा एग्जाम्पल लें, सबसे कॉमन एग्जाम्पल, चलो शेर ही ले लेते हैं। हाँ, तो आम, शेर जो होता है उसको क्या बोलते हैं, लायन, है ना? क्या बोलेंगे जी हम, हम यहाँ लायन की बात करते हैं, ठीक है। तो लायन जो होता है, हम्म, इसको हमारे यहाँ शेर बोलते हैं। आप क्या क्या बोलते हैं? हो सकता है कहीं और से देख रहे हो आप, तो आप क्या हो सकता है कि इसको सच में कुछ और बोलते हो, मतलब हो सकता है महाराष्ट्रियन लैंग्वेज में कुछ और बोलते हो, पहाड़ी लैंग्वेज में कुछ और बोलते हो, बंगाली में कुछ और बोलते हो। हाँ, आप लोगों को अच्छा नहीं लगता कि ऐसे नई नई चीज़ के लिए क्यूरियोसिटी होती है कि चलो चलो कुछ नया सीखे आज, कुछ नया जानते हैं। थोड़ी सी क्यूरियोसिटी लेवल को अपना हाई करो। हाँ ठीक है, चलो जो लॉयन है इसको हमारे यहाँ शेर बोलते हैं, आप मुझे बताओ आपके यहाँ क्या बोलते हैं। ओके, तब तक हम इसकी आगे चल के बात करते हैं कि इसका ये जो आईसीजेडएन वाले हैं इन्होंने इसका क्या नाम रखा। तो जी इन्होंने बोला कि भाई आप क्या शेर बोलते हैं, आप क्या ये बोलते हैं, आप क्या ये बोलते हैं, है ना, तो हमको बहुत कंफ्यूजन हो रहा है। तो एक काम करते हैं, चलो इसको एक ऐसा नाम बना देते हैं कि हमारे यहाँ भी उसी नाम से जानेंगे और आपके यहाँ भी उसी नाम से जानेंगे, ठीक है। तो सबने बोला कि ओके, सब एग्री हो गए। तो फिर इन्होंने इसका नाम क्या रखा, इन्होंने इसका नाम रखा जी पैंथरा, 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 आगे क्या है, लियो, लियो वाला नहीं कि ले लो, वो वाला लियो नहीं है ये, ठीक है। हम लायन को लियो भी तो बोलते हैं ना, हम कैसे लिखते हैं लायन को? एल ई ओ, ठीक है, ये भी तो लिख देते हैं ना हम, तो ये ये वाला लियो है, ठीक है, पैंथेरा लियो, करेक्ट, बिल्कुल ओके। अब आपको पता है मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था कि अरबी में इसे कुछ और बोलते हैं, अगर आपको याद हो तो बताऊं क्या बोलते हैं इसको अरबी में? ठीक है, इसको मैं अलग नाम से अलग कलर से लिख देती हूँ ताकि आपको दिखे। इसको अरबी में क्या बोलते हैं? हमजा, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? हमजा, ठीक। तो ये हमारा क्या हो गया? हमजा हो गया। ओके, तो अभी यहाँ तक किसी को कोई परेशानी, किसी को कोई डाउट नहीं है ना? मैंने पूरी कोशिश करी है कि मैं आपको बहुत आसान शब्दों में बहुत आसान तरीके से समझाऊं। वैसे चैप्टर इतना टफ नहीं है, अगर आप थोड़ी सी मेहनत करोगे ना, थोड़े अच्छे से समझोगे ना, तो सच में आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। ओके, क्योंकि पता है एक मार्क्स में ना कभी-कभी पूछ लेते हैं कि इस आईसीबीएन या फिर आईसीजेडएन की फुल फॉर्म क्या है, तो इसको आप चाहो तो याद कर सकते हो, क्योंकि एक नंबर में ना ये क्वेश्चन फंस जाता है। हम्म, ये फुल फॉर्म लिखने के लिए आ जाएगा, फिलअप्स में नहीं आएगा ये आपके, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म लिखने के लिए आ जाता है कि इसकी पूरी फुल फॉर्म क्या है। हम्म, ओके, चलो ठीक है, अभी आगे बढ़े। यहाँ तक किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? सबको समझ में आ गया? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, चलो अब हम पढ़ते हैं नाम पद्धति के बारे में। तो जी नाम पद्धति यानी कि नोमेनक्लेचर तभी संभव है जब जीवों का वर्णन सही हो। मतलब उसको कोई जीव है उसका हमने सही तरीके से वर्णन किया है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि किस चीज का वर्णन करना चाहोगे, चलो अगर मैं कहूँ माँ के, माँ अपनी माँ का वर्णन करो, तो हम सब क्या बोलेंगे कि मेरी माँ दुनिया की सबसे अच्छी माँ है, सबसे प्यारी माँ है, मेरी माँ इतना अच्छा खाना बनाती है, हमारा इतना ख्याल रखती है, है ना, कुछ ऐसी तो हम वर्णन करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि उनका सही वर्णन, कि अपनी माँ को हम किन सही शब्दों में डिस्क्राइब कर सकते हैं, बता सकते हैं, राइट। हम्म, और इसके साथ साथ हम यह जानते हो कि किस जीव का है, ठीक है। अच्छा, अगर सपोज करो यहाँ मेरे पास कोई जीव पड़ा है, ठीक है, कोई सा भी है, यहाँ पे कोई जीव है, ठीक है। मैं कहूँ कि भाई ये लग तो मुझे मेंढक जैसा रहा है, हम्म, लेकिन मैं इनसे, मैं पादप जगत वालों को बोलूँ कि भाई ये लग तो मुझे मेंढक जैसा रहा है, लेकिन आप इसका नाम रख दो, तो वो रखेंगे? नहीं रखेंगे ना। वो बोलेंगे भाई ये जीव है, ये आइस, ये कौन रखेगा इनका नाम? जूलॉजी वाले रखेंगे, हम तो पादपों का नाम रखते हैं, है ना। तो जब मुझे यही नहीं पता होगा एक्चुअल में कि जीव को वर्णन कैसे करना है, हाँ, तो मैं आगे कैसे बढ़ूंगी। इसीलिए हमें पता होना चाहिए कि भाई उसका सही वर्णन क्या है और ये और ये जो है कि ये जी ये जीव क्या है, ठीक है। हम्म, आगे बढ़ते चलो। और अगर जब हम उसको पहचान लेते हैं, ठीक है, मैंने उस जीव को पहचान लिया, मैंने कहा जी ये मेंढक है, हम्म, मैंने कहा ये तो मेंढक है। अब मैं पहचान गई कि हाँ मुझे पता है मेंढक है, वो टर टर करता है, है ना, और ऐसे कूद कूद के कूद कूद के जाता है, ऐसे करता है, है? तो ये मेंढक है, है ना, ये टर टर करता है, इसकी आंखें इतनी बड़ी बड़ी होती है, हम्म, और क्या होता है कि ये पानी में भी रहता है, ये जमीन पे भी रहता है, और खूब तेज दौड़ता है ये, है ना। तो भाई मैंने क्या किया, इसका वर्णन कर दिया, हम्म, और मुझे पता है <clears throat> कि ये जीव है, हम्म, तो हम क्या करेंगे उसको, हमने उसको पहचान लिया है कि हाँ भाई ये मेंढक है, हम्म, ठीक है। तो उसको क्या बोला हम, पहचानना, यानी कि आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। जब हम लैब में प्रैक्टिकल करने जाते हैं तो हमारे सामने कुछ रख देते हैं ना, टेंथ क्लास में आप लोगों ने किया होगा और बोला होगा कि भाई ये जो स्पॉटिंग है इसको पहचानो, ये क्या है, है ना। वो क्या था, आइडेंटिफिकेशन था, किसी चीज को आइडेंटिफाई करना, पहचानना, ठीक है। तो जब हमने उस जीव को पहचान लिया तो हमने उसको क्या बोला कि हाँ भाई हमने इसको पहचान लिया है, आइडेंटिफाई कर लिया है। या कभी-कभी ऐसा होता है ना कि आ, बहुत पहले हम किसी से मिले हुए होते हैं, हाँ, फिर अचानक से वो जो कोई बंदा था हमारे सामने आ जाए, तो बोले तुमने मुझे पहचाना, क्या बोलोगे आप? कि अगर पहचान लियोगे तो बोलोगे कि नहीं पहचाना तो बोलोगे सॉरी यार मैंने तुमको नहीं पहचाना, और पहचान लोगे तो क्या बोलोगे, हाँ मैंने तुम्हें पहचान लिया, आइडेंटिफाई कर लिया कि तुम कौन हो, है ना। तो वो क्या है, पहचानना, ठीक है। अब अध्ययन को सरल करने के लिए, क्योंकि हर एक का नाम याद रखना कि भाई इस फलाने का नाम ये भी है, ये भी है, ये भी है, इसका नाम ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस चीज को इजी बनाने के लिए कि भाई इंडिया में साइंटिस्ट उसको लौकी बोल रहे थे, हम्म, कि भैया ये तो लौकी है, तो विदेशी लोग बोले कि भाई हमारे यहाँ तो ये बोलते हैं इसको, हमारे यहाँ तो लौकी नहीं बोलते, हमारे तो बॉटल गार्ड बोलते हैं।
फिर क्या होगा? उनका भाई मीटिंग बिठाई कि चलो ठीक है यार, कॉम्प्रोमाइज करते हैं, बोलते हैं कि जो हमारे यहाँ भी इस नाम से जाना जाएगा और तुम्हारे यहाँ भी इस नाम से जाना जाएगा, कोई कंफ्यूजन ही नहीं होगा, है ना। तो इसको सरल करने के लिए वैज्ञानिकों ने एक ज्ञात जीव को वैज्ञानिक नाम देने की एक प्रक्रिया को बना डाला। एक ऐसा प्रोसेस बनाया कि एक पर्टिकुलर जीव का यही नाम होगा, ठीक है, कि भाई इससे इसी को जाना जाएगा, ठीक। तो पौधों के लिए वैज्ञानिक नाम का जो आधार सर्व सर्वमान्य नियम था, हम्म, कि पौधों के लिए, तो वो क्या है? International code of botanical nomenclature, यानी कि ICBN में दिया गया है। अभी हम ऑलरेडी इसके बारे में बात कर चुके हैं, तो आपको पता होना चाहिए हम्म कि ICBN क्या करता है, क्या करता है जल्दी बताइए भाई। ICBN पादपों को नाम देने का काम करता है, है ना? अब तो नहीं भूलोगे? ठीक है, तो यहां तक सभी को क्लियर हुआ, अच्छे से समझ में आया? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आप आगे बढ़ेंगे तो हम क्या देखेंगे यहाँ पर, और यहाँ देखिए ये बहुत सारे तरीके के यहाँ पे क्या दिख रहे हैं आपको, फूल दिख रहे हैं, है ना। तो ये जितने भी फूल हैं इन सब का यकीन मानिए कि अलग-अलग वैज्ञानिक नाम होगा, होगा मतलब है, ठीक है। कोई सा भी फूल आप उठा के देखोगे ना, उन सबका वैज्ञानिक नाम है। आप चाहे कमल का फूल उठा लो, आप गुलाब का फूल उठा लो, लिली उठा लो, कोई सा भी फूल, उन सभी फूलों के नाम होंगे। जैसे अगर हम कमल के फूल की बात करते हैं ना, तो कमल का फूल क्या है, नीलम्बो न्यूसीफेरा, ठीक है। उसी तरीके से गुलाब के फूल का भी होगा। हम्म, चलिए ठीक है, अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब क्या है, प्राणियों का नामकरण, ठीक है। अभी तक हम पुष्पों के बारे में बात कर रहे थे, अब हम प्राणियों के बारे में बात करेंगे कि प्राणियों का नामकरण कैसे किया जाता है, ठीक। तो भाई प्राणी वर्ग की विदों ने क्या बोला, international code of zoological nomenclature, अभी हमने बात करी थी, आपको याद है, जो जंतु विज्ञान जहाँ पे हमने बात करी थी कि वहां पे क्या होता है, ये ICZN वाले जंतुओं के नाम रखते हैं, ठीक है। तो ये जंतु प्राणियों का नामकरण कौन रखता है, ये ICZN वाले रखते हैं, ठीक है। वैज्ञानिक नाम ही ये गारंटी है कि हर एक जीव का एक ही नाम रहे, ये गारंटी देते हैं। आज के टाइम में तो फोन की क्या किसी की भी गारंटी नहीं है, लेकिन ये गारंटी दे रहे हैं कि भाई एक ही जीव का एक ही नाम है, दूसरा नाम नहीं होगा इसका, शर्त लगा लो आप, ठीक है। इनको इतना भरोसा है अपने ऊपर। चलो, किसी भी जीव के वर्णन से विश्व में किसी भी भाग में लोग एक ही नाम से जान सकेंगे इसको। मतलब आप विश्व के किसी भी कोने में चले जाइए, अगर एक पर्टिकुलर जीव का नाम ये है तो विश्व के हर एक कोने में उसको उसी नाम से जानेंगे। लियो की बात करेंगे तो उसको किस नाम से जानेंगे, पैंथेरा लियो के नाम से जानेंगे। मेंढक की बात होगी तो राना टिग्रीना के नाम से जानेंगे। लोटस की बात होगी तो नीलम्बो न्यूसीफेरा के नाम से जानेंगे, ठीक है। अब ये भी सुनिश्चित करते हैं ये कि एक ही नाम किसी दूसरे ज्ञात जीव का ना हो। ये ये भी ध्यान रखते हैं कि भाई अगर मैंने पेंथरा लियो शेर को नाम दिया है तो मेढक का नाम नहीं होना चाहिए ये, ठीक है, मेढक का नाम राना टिग्रीना ही होना चाहिए। समझ गए कि अगर मेरा नाम विजेता है तो भाई हो सकता है किसी और का भी नाम हो। सुना है आपने? अगर सुना है तो मुझे जरूर बताना कि विजेता, विजेता नहीं विजयता किसी और का नाम भी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये लोग गारंटी दे रहे हैं कि भाई एक जीव का एक ही नाम है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। और जीव विज्ञानी ज्ञात जीवों के वैज्ञानिक नाम देने के लिए सार्वजनिक मान्य नियमों का पालन करते हैं। मतलब जैसे मैंने कहा था कि ये किसी का नाम ऐसे नहीं रखते कि गुलाब का फूल बहुत सुंदर है तो इसका नाम मैं थोड़ा प्यारा सा रख देता हूँ, हाँ ये ये वाला यार जीव ऐसे ही है यार, इसका नाम ऐसा नहीं रखना, ऐसा रख दो, ऐसे नहीं रखते। मैंने क्या बताया था उस टाइम कि भाई कुछ नियम होते हैं, कुछ चीजें होती हैं जिनको ये फॉलो करते हैं तब उसका नाम रखते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, सार्वजनिक मान्य नियम है। प्रत्येक नाम के दो घटक होते हैं, ठीक है, प्रत्येक नाम के दो घटक होते हैं। जैसे मेरा नाम है विजयता सिंह, ठीक है, तो ऐसे ही पेंथरा लियो, तो दो घटक हो गए ना, दो हो गए ना। किसी किसी के नाम में तीन आ जाते हैं। अगर मैं किसी का नाम ले लूं, चलो क्या आदित्य कुमार सिंह, ठीक है, तीन आ गए। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ सिर्फ दो घटक है, ठीक है, दो, जहां पे वंश नाम यानी कि जीनस तथा जाति संकेत यानी कि स्पेशीज, ठीक है, ओके। इस प्रणाली को जिसमें दो नाम घटक होते हैं उसे क्या बोलते हैं हम, द्विनाम पद्धति बोलते हैं, ठीक है। इसका मतलब कि भैया द्विनाम पद्धति मतलब उसमें दो घटक है, द्विनाम, द्वि मतलब दो, दो नाम है, ठीक है। नामकरण प्रणाली को कैरोलस लीनियस ने सुझाया था। कैरोलस लीनियस भाई ये क्रेडिट ले गए कि ये प्रणाली तो मैं ही दूंगा, ठीक है। तो ये जो नामकरण की प्रणाली थी ये किसने दी थी, हमारे मिस्टर कार्ल लीनियस ने। इंग्लिश में इनको कार्ल लीनियस बोलते हैं और हिंदी में कैरोलस लीनियस बोलते हैं, ठीक है। जैसे हिंदी में अरस्तु होता है और इंग्लिश में एरिस्टोटल होता है, ठीक है, वैसे ही। चलो आगे बढ़ते हैं। अब भाई नामकरण रखने से पहले कुछ प्रक्रिया होती है, कुछ प्रोसेस होता है जिसको इन्हें फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। अब मैं बोलूँ कि भाई ये मेरे सामने ना ये एक जीव है, पर कौन सा जीव है ये? <coughs> तो उस जीव का नामकरण करने से पहले मुझे उसे पहचानना पड़ेगा कि मैं उसे पहचान लूं, ठीक है, वो कहलाएगा आइडेंटिफिकेशन। हम्म, फिर उसका वर्गीकरण करूंगी कि भाई कौन सा वंश है, कौन सी जाति है, कौन सा कुल है, कौन सा गण है, मतलब इस तरीके से करेंगे। वो क्या कहलाएगा, क्लासिफिकेशन, कि मैंने उसको क्लासिफाइड कर दिया। Then उसके बाद वैज्ञानिक नाम आता है।
जब ये दोनों चीजें हो जाती है ना, उसके बाद इसका खेल आता है। फिर वैज्ञानिक यहाँ पे खेल करते हैं कि भाई अब जब ये दोनों चीजें पता है हमें तो हम इसका नाम रख देंगे। तो भाई ये जो वैज्ञानिक नाम होता है इसके क्या होते हैं, दो पद होते हैं, ठीक है। पहला कौन सा हो गया, वंश यानी कि जीनस, दूसरा जाति यानी कि स्पीशीज। अब अगर आप एस पी पी डॉट लिखोगे तो कोई भी समझ जाएगा स्पीशीज लिखा है, <coughs> ठीक है। यहाँ पर किसका एग्जाम्पल है, चलो आ, मैं आपको ह्यूमन बींग्स का बताती हूँ। हम जो ह्यूमन बींग्स है, हमारा साइंटिफिक नेम क्या है, होमो सेपियंस। हम्म, तो जो होमो है, जो होमो है वो वंश है, ठीक है, जीनस है। और सेपियंस क्या है, सेपियंस हमारी जाति है, स्पीशीज है, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला आपको कि कोई भी नाम रखते हैं तो उसका कोई मेन मोटिव होता है कि भाई ये नाम है तो उसका मतलब ये है। हम्म, तो होमो सेपियंस का मतलब होता है वाइस मैन, वाइस मैन, ठीक है, या नॉलेजेबल मैन। तो ये जो नाम रखा था, ये जितने भी, जितने भी क्या है, प्राइमेट्स, ठीक है, इस पृथ्वी पर है, मतलब हाईली डेवलप्ड है, तो इस प्राइमेट्स में वही आते हैं, ठीक है, सेपियंस। जैसे कि एप्स हो गए, मंकी है, गोरिल्ला है, हम ह्यूमन बींग्स हैं, तो हमारा ब्रेन क्या है, बहुत डेवलप है, हम चीज़ें जल्दी समझते हैं। हम्म, और ये सब कहानी कब शुरू हुई थी, लगभग तीन लाख साल पहले अफ्रीका के आसपास, जब लोगों ने साथ साथ समूह में घूमना शुरू किया था, खाना ढूंढना शुरू करा था और शिकार पे जाते थे। अगर कोई ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन होती थी तो एक दूसरे की मदद करते थे। तो ये सब वहां से शुरू हुआ था, सेपियंस उसमें आते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, फिर अब, अब यहाँ पे क्या करते हैं, अ, जो अ, ये दो पद होते हैं, ठीक है, तो यही वो दो पद होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, द्विनाम पद्धति। जहां पे दो पद होते हैं वो क्या कहलाता है, द्विनाम पद्धति, द्वि सॉरी द्विपदनाम पद्धति, ठीक है। और ये किसने दी थी, अभी बताया था मैंने आपको, ये हमारे महान वैज्ञानिक कैरोलस लीनियस, ठीक है, कैरोलस लीनियस ने दी थी। और जो ठीक है, अच्छा, ये जो कैरोलस लीनियस थे, इन्होंने आम को नाम देने का सबसे अच्छा काम किया था, ठीक है। इन्होंने किसका नामकरण किया था, हम सबके पसंदीदा आम का। आजकल आमों का सीजन है ना, कौन कौन आम खा रहा है घर पे आजकल? हम्म, इन्होंने आम को क्या नाम दिया था, मैंजीफेरा इंडिका।
मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है। इन्होंने क्या नाम दिया? मैंजीफेरा इंडिका। जहां पर जो मैंजीफेरा है ना, ये क्या है? ये है हमारा वंश, और जो इंडिका है वो क्या है हमारा? जाति, ठीक है। जैसे मैं राना टिग्रीना की बात करूं तो राना क्या है? वंश है, टिग्रीना क्या है? जाति है। यहां तक क्लियर है सबको? आगे बढ़े, बढ़ते हैं आगे। तो कैरोलस लीनियस भाई इन सब चीजों का भी क्रेडिट लेके गए। लेकिन एक चीज और कि इन लोगों के जो साइंटिस्ट होते हैं, जो इस तरीके से डिस्कवर करते हैं ना चीजें, उनके सम्मान में क्या करते हैं कि जो लीनियस है, ठीक है, तो कभी-कभी उसके आगे एल I N dot इस तरीके से डॉट लिखा होता है, तो उनका नाम आता है कि भाई ये उनके नाम पे पेटेंट है, ये उन्होंने किया था, ठीक है। तो अगर आप ऐसे भी लिखोगे तब भी चलेगा और ये नहीं लिखोगे तब भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो आप ये कह रहा है आम के उदाहरण द्वारा वैज्ञानिक नाम देने की विधि को समझाएं। आम का एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो भाई आम का वैज्ञानिक नाम मैंने क्या बताया? मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है। तो इस मैंजीफेरा इंडिका में क्या था भाई? जो मैंजीफेरा है वो वंश नाम है, ठीक है, और इंडिका क्या है? एक विशेष स्पीशीज अथवा जाति है, जाति संकेत पद है, जो ऑलरेडी मैं अभी आपको पीछे बता चुकी हूँ कि मैंजीफेरा इंडिका जो है वहां पे मैंजीफेरा जो है वंश है और इंडिका जाति है, ठीक है। तो ये हमें मालूम है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब जब हम नामकरण कर रहे हैं ना, किसी का नाम रख रहे हैं, तो मैंने क्या बोला था कि वो एक रूल फॉलो करते हैं कि हम इसका नाम इसीलिए ये रख रहे हैं, है ना। तो कुछ चीजें तो ध्यान में रखते हैं। तो भाई पहला नियम क्या है इनका कि जैविक नाम प्रायः लैटिन भाषा में होगा, ठीक है। हमेशा एक ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो कि जो जैविक नाम है वो कौन सी भाषा में लिखे जाते हैं, तो आप याद रखिए कि वो सिर्फ लैटिन भाषा में लिखे जाते हैं, ठीक है। और दूसरी बात कि तिरछे अक्षरों में लिखे जाते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चाहे इनका उद्भव कहीं से भी हुआ हो, कहीं से भी इनका उद्भव हुआ हो, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, यहाँ वहाँ भारत में कहीं भी हुआ हो, लेकिन ये लैटिन भाषा में लिखे जाएंगे और तिरछे अक्षरों में लिखे जाते हैं। करेक्ट, बिल्कुल ओके। इन्हें लैटिनीकरण अथवा इन्हें लैटिन भाषा का व्युत्पन्न समझा जाता है, ठीक है। हम्म, जैविक नाम में पहला शब्द वंश नाम यानी कि जीनस, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ये चीज, जबकि दूसरा शब्द जाति यानी कि स्पीशीज होता है, ठीक है, ये भी हमने डिस्कस किया था अभी पहले।
जैविक नाम को हाथ से लिखते हैं। जब आप टाइप करोगे तो वो अलग लिखा जाता है, जब हम टाइप करते हैं तो वो लैटिन भाषा में लिखा जाता है, पर जब आप हाथ से लिखोगे तो लैटिन भाषा में लिखना इतना आसान नहीं होता है। हुँ? तो दोनों शब्दों को अलग अलग रेखांकित अथवा छपाई में तिरछा लिखना चाहिए, ठीक है, अलग अलग लिखा जाता है, ठीक है, और तिरछा लिखना लिख, लिखना जाना चाहिए, ठीक है। चलो ये जो है ना मैं शॉर्ट में आपको समझाती हूँ। पहला क्या है? पहला है कि तिरछा, ठीक है, लिखना है, ठीक है। पहला रूल ये है कि ये तिरछा लिखा जाता है, ठीक है। दूसरा रूल क्या है भाई कि दो पद होते हैं, दो पद होते हैं, ठीक है, वंश और जाति, ठीक। दो पद हैं जी हमारे, कौन कौन से जी? वंश और दूसरा क्या है? जाति, ठीक है, जीनस और स्पीशीज, करेक्ट। अब तीसरा क्या है हमारा, जो वंश नाम है, जो वंश नाम है, हाँ, तो उसका जो पहला अक्षर है, पहला अक्षर जो होगा वंश नाम का, वो क्या होगा? कैपिटल होगा, ठीक है। वंश नाम का जो पहला अक्षर है वो कैपिटल होगा, और जो जाति नाम है, जो जाति नाम है उसका जो सारे अक्षर हैं, उसके सारे जो अक्षर हैं वो क्या होंगे? स्मॉल होंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर? आगे बढ़ते हैं। फिर वंश व जाति, जो वंश और जाति है दोनों के नीचे अलग अलग, हम्म, नीचे अलग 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 क्या होना चाहिए? लाइन होनी चाहिए, ठीक है, अंडरलाइन, अंडरलाइन होनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा चौथा रूल हो गया। पांचवा क्या है कि हमने आम का एग्जाम्पल लिया था, तो उसी से समझते हैं हम। यहाँ देखो कि जो मैंजीफेरा, मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है, हम इसका एग्जाम्पल लेते हैं। तो ये जो मैंजीफेरा इंडिका है ये हम ऐसे लिख रहे हैं, तो ये हमसे लैटिन में नहीं लिखा जाएगा, ठीक है। तो हैंड रिटन में इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे लिखोगे तो वो लैटिन में लिखा जाएगा, ठीक। फिर दो पद है इसके, देखो पहला पद ये हो गया, दूसरा ये हो गया, ठीक है। पहला क्या हो गया, वंश हो गया, और दूसरा क्या है, जाति है, ठीक है। ये क्या है, वंश है, ये क्या है, जाति है, ठीक है। तो दूसरा रूल फॉलो हो गया। वंश नाम पहला अक्षर कैपिटल होगा, तो देखिए ये पहला अक्षर कैपिटल है, है ना। जाति नाम सारे स्मॉल होंगे, तो देखो ये सारे स्मॉल है, करेक्ट है बिल्कुल। फिर है वंश व जाति के नीचे अलग अलग अंडरलाइन होगी, तो देखो अलग अलग अंडरलाइन है। यहां तक क्लियर हो गया सबको। तो ये वो रूल है जो हमें फॉलो करने होते हैं, ठीक है। कभी भी गलती से ये मत कर देना कि भाई लो मैंजी फेरा इंडिका, कि मैडम जी मैंने तो मैंजीफेरा इंडिका लिखा था, ये गलत क्यों हो गया? क्योंकि मैडम इस पे जीरो दे देगी, क्योंकि यहाँ पर आई कैपिटल बनाया है आपने, इसलिए गलत है। फिर जी अगर आप लिखोगे कि मैंजीफेरा इंडिका, जी मैडम जी लिखा तो ठीक है, लेकिन अब क्यों गलत कर दिया आपने? तो भाई अंडरलाइन नहीं है उसके नीचे, आपने वहां पे ड्राइंग कर दी है, तो मैडम इसको भी काट देगी, ठीक है, ठीक है। अगर चलो ये जो है मैडम जी मैंजीफेरा इंडिका, इंडिका, तो मैम इसको भी काट देगी कि मैडम जी काटा क्यों है यहाँ, कि बेटा तुमने क्रॉस लगा दिया है, क्रॉस नहीं लगाना था, खाली अंडरलाइन करनी थी, समझे। तो ये सब गलत हो जाएगा, सही तरीका ये है लिखने का, ठीक है। चलो वापस जाते हैं, हम बात कर रहे थे यह रेखांकन उनके लैटिन उद्भव को दिखाता है, क्योंकि हम लैटिन में लिख नहीं पाते हैं तो इसलिए हम उनके नीचे अंडरलाइन कर देते हैं, ठीक है। इसीलिए करते हैं उनके नीचे अंडरलाइन कि भाई लैटिन में नहीं लिख सकते तो अंडरलाइन करते हैं। पहला अक्षर वंश नाम को बताता है, ठीक है, कि ये वंश है, हमने अभी बात करी, और बड़े अक्षर में होना चाहिए, और जो बड़े अक्षर में होता है, है ना। जबकि जाति संकेत पर जो है छोटा अक्षर होना चाहिए। हमने क्या बोला कि जाति संकेत, जाति जो होता है, जाति नाम, वो सारे का सारा स्मॉल लेटर्स में होता है, छोटे अक्षरों में होता है, राइट। फिर मैंजीफेरा इंडिका, देखो यहाँ पे लिखा है ना, ये लिखा है ना लैटिन में, के उदाहरण से इसकी व्याख्या कर सकते हैं हम। मैंजीफेरा इंडिका आप कार्ल लीनियस ने दिया था, सबसे कॉमन एग्जाम्पल उसी को माना जाता है, इसीलिए हर जगह उसी का नाम आता है, ठीक है। तो ये सब क्या थे, द्विनाम पद्धति लिखने के नियम थे। और मुझे लगता है कि आज हमने बहुत कुछ पढ़ा है इन सब चीज़ों के बारे में, और इतना टफ भी नहीं था, और आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आया होगा। आया है समझ में तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि थोड़ी सी मेहनत तो की है ना समझाने में आपको।
अब मैं, मेरे को भी देखना है ना कि आपको समझ में आया है या नहीं आया है, ठीक है। जहाँ पे डाउट हो आप मुझे बताना कि समझ में नहीं आया है या हाँ मैम मेरे को समझ में आया है, ठीक है। और मैंने, मुझे उम्मीद है कि आप सभी को क्लास में इंजॉयमेंट भी मिला होगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ऐसे ही इस चैप्टर को इंजॉयमेंट के साथ और आगे बढ़ाने के लिए नेक्स्ट क्लास में आना मत भूलना आप सब, ठीक है। और आपको अगर ये अच्छी लगी हो क्लास तो लाइक भी ज़रूर करना, ठीक है। चलो अगले टॉपिक के लिए रेडी रहना, हम अगली क्लास में मिलेंगे। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे से रहिए और पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में। टाटा।